दोस्तों, अभिलाष थपलियाल को आपने tvf aspirants में एज sk sir तो देखा ही होगा, पर क्या आपको ये पता है कि ये एक मीडिया वेटरन है? इन्होंने रेडियो में भी काम किया है, टेलीविजन में भी काम किया है, फिल्म्स में भी काम किया है, और एस्पिरेंट्स उनके मीडिया करियर का सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा है। अभिलाष थपलियाल का दिमाग, उनके एक्सपीरियंसेस, उनका माइंडसेट बहुत ही अलग है। और आज के इस TRS एपिसोड में हम उनकी स्टोरी को डिस्कस करेंगे, उनके माइंडसेट को ब्रेक डाउन करेंगे, और मैं आपको ये भी प्रॉमिस करता हूँ कि आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगी इस एपिसोड से। यह है पार्ट वन, हमारी कॉन्वर्सेशन का सिर्फ part one, Abhilash Thapliyal on the Ranveer show Hindi. Abhilash Thapliyal ji, पहले तो congratulations on the part of SK sir on TVF aspirants.
तूने देख लिया?
यस, देखा।
मैं बस एक चीज़ कहना चाह रहा हूँ, जब मैं यहाँ पर आया था तेरा घर ढूँढने में मेरे को प्रॉब्लम नहीं हुई, तुझसे बात करने में प्रॉब्लम नहीं हुई, पर एक कॉफ़ी मग उठाने में जो ये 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 क्यों किया हुआ है तूने ऐसे, मतलब इसको थोड़ा इजी कर सकते थे ना हम लाइफ में।
<laughs> हाँ, इजी कर सकते हो।
जब सब कुछ इतना अच्छा चल रहा है तो ये मग तूने वहाँ पे क्यों रखवाया हुआ है?
<laughs>
और ये पहली बार है कि मैं ब्लैक कॉफ़ी कंज्यूम कर रहा हूँ और मुझे अच्छा लग रहा है। Thanks to you मेरे भाई। Cheers cheers cheers.
अरे you are welcome, cheers brother. कैसी लग रही है ब्लैक कॉफी आपको?
अपनी बागों बागानों से हमारे हमारे ही बागानों से आई है।
<laughs>
बस यही एक स्ट्रगल है लाइफ का, बस ये जो है ना, ये ये बीच बीच में होता रहेगा तो हम लोग मैनेज कर लेंगे।
हाँ,
बट हाँ,
I think I think black coffee एक बहुत ज़्यादा मुंबई सेंट्रिक वाइब हो गई है आजकल, at least I feel media industry में ब्लैक कॉफ़ी का क्रेज होने लगा।
है क्या ऐसा?
हाँ,
तो या तो मैं मीडिया से नहीं हूँ।
at at least at least startup startups में ब्लैक कॉफ़ी का क्रेज बहुत ज़्यादा हो गया।
हाँ।
This is this is something called artisanal coffee, मतलब uh, थोड़ी अलग होती है, like this is freshly grown artisanal artisanal.
अच्छा, art लिखा, आर्ट है ना उसके नाम पे, तो फिर art is you know.
But जो नॉर्मल ब्लैक कॉफ़ी का टेस्ट होता है, इसका टेस्ट उससे थोड़ा सा अलग है।
हाँ,
आपको लगता है वैसे?
मैं पहली बार पी रहा हूँ तो सही है, मतलब सही वाइब है।
क्या लग रहा है?
मेरे को लग रहा है चाय बेटर है।
<laughs> ठीक है, चाय।
देख मतलब सब कुछ चाय के आसपास है, देश चाय के आसपास है, तो मैं पहाड़ी हूँ, <laughs> हम चाय के आसपास जी रहे होते हैं।
<laughs> हम्म,
तो पहाड़ियों के लिए तो मतलब तू मेरे को पानी देगा और वो ऐसा मतलब ब्राउन होगा और तू बोलेगा इसमें ये चाय है और वो मीठा होगा तो मैं पी लूँगा।
आप कहाँ से ओरिजिनली?
यार मैं हूँ पौड़ी से, उत्तराखंड।
हम्म।
मैं बहुत रहा नहीं हूँ वहाँ पर, बट हाँ, क्योंकि सरनेम थपलियाल है तो हम जितने थपलियाल, घिल्डियाल, डोबरियाल <laughs> जितने ये याल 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 है, हम सब अ, पहाड़ों से, उत्तराखंड से हैं।
<laughs>
और अ, क्योंकि मेरे डैड जो है वो आर्मी में थे तो हम लोग रहे नहीं कभी वहाँ पर।
हम्म।
तो मैं पला बड़ा, मैं जम्मू कश्मीर में पैदा हुआ, उधमपुर में, फिर अ, जयपुर, गुरदासपुर, ग्वालियर, दिल्ली और अब मुंबई।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो सब वैसा।
हम्म।
तो
आपकी एज क्या है?
कॉफ़ी सही बनी है। मैं काफ़ी मैं कित, कितनी क्या उम्र लगती है मेरी, तू बता।
<laughs> Thirty two, thirty one, thirty two.
हाँ बस सही, बिल्कुल सही पकड़ा तूने, बिल्कुल सही पकड़ा।
<laughs> नहीं, बट I know कि आपके बहुत सारे एक्सपीरियंसेस हैं मीडिया इंडस्ट्री को लेकर।
हाँ, उस हिसाब से पचास भी बोल सकता था तू।
<laughs> क्या आप, I feel कि आप एक, आपकी भी एक स्प्लिट पर्सनालिटी है, मेरी भी स्प्लिट पर्सनालिटी है।
<laughs>
मेरी स्प्लिट पर्सनालिटी एक बकचोदी वाली है, दूसरी बहुत ज़्यादा इंटेंस थिंकिंग वाली है।
हाँ। हम्म।
I feel कि आपकी भी बिल्कुल वैसी है।
बट सबकी होती है नहीं, मतलब तू अपने आप से बातें करता है, खुद से बातें करता है, बहुत बातें करता है।
ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स, बहुत सेम।
मैं बहुत बातें करता हूँ और मैं कई बार ना, मतलब जैसे मैं अभी तुझसे बात कर रहा हूँ, मैं ऐसे बात करता हूँ खुद से कि अगर वहाँ जाएंगे तो उसके बाद पता है क्या करेंगे हम लोग, उसके बाद हम लोग बात बात करना शुरू करेंगे, फिर उसके बाद अगर उसने ये पूछा तो फिर क्या करना है इसके बाद, ऐसे बोलूँगा, पर ऐसे बोलेगा तो फिर ऐसा भी दिख सकता है ना, तो मैं इस लेवल का हो जाता हूँ कई बार।
हम्म। I feel कि चार लोग इस podcast में पार्ट ले रहे हैं।
तो ते, तेरी तरफ से कितने? दो ही हैं?
मेरे, मेरी तरफ से दो आप। ओ, ओ।
मेरे तो चार थे, तो मैंने सोचा अच्छा मेरा काउंट कर ले, अपना क्यों नहीं कर रहा है।
<laughs>
<laughs> बट हाँ, ये कॉन्वर्सेशन यार मतलब अपने आप से करने में बड़ी फील आती है, और मैं तो बचपन से कर रहा हूँ अपने आप से बातें।
हम्म। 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 पता है जब मैं आपसे पहली बार मिला, I definitely thought कि फक बहुत ज़्यादा स्मार्ट इंसान है बट थोड़े पागल भी है, एंड I like it.
हाँ। हाँ। <laughs> But वो रेडियो कर देता है शायद ना, मतलब तू जब इतने सारे लोगों से मिल रहा होता है, और I am sure जो हम लोग थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे कि, अम, जब तू अलग-अलग तरह के लोगों से मिल रहा होता है, अलग अलग-अलग लाइफ एक्सपीरियंसेस तू लोगों के सुन रहा होता है, उन्हें सुना रहा होता है, तो तू कहीं ना कहीं उनकी तरह भी सोचना शुरू कर देता है।
<laughs> हम्म।
जैसे मैं, अ, रेडियो कर रहा हूँ पिछले चौदह सालों से, जब मैं कॉलेज, अ, फर्स्ट ईयर में था मैं तब से रेडियो कर रहा हूँ। और रेडियो में आप डायरेक्टर्स से, एक्टर्स से, जैसा बोलते हैं संतरी से लेकर मंत्री तक सबसे बात कर रहे होते हो, तो आप अपने गेयर्स को वैसे ही शिफ्ट कर रहे होते हो।
हम्म।
You know, जैसे हम लोगों के पास कॉल आते हैं, अभी तो तेरे को पता था मैं आने वाला हूँ, तो तू शायद थोड़ा सा प्लान करेगा, मेरे को पता है मैं तुझसे बात करने वाला हूँ, तो मेरा एक मेंटल सेटअप वैसा रहेगा।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
लेकिन जब रेडियो में कॉल्स आते हैं तो जब तू फ़ोन उठाता है तुझे नहीं पता है कि वहाँ पर कौन है। वो एक डॉक्टर फ़ोन पे है, या कोई पॉलिटिशियन है, या फिर कोई, अ, रिक्शा चलाने वाले भैया हैं, या कोई गार्ड साहब हैं, तो तू चार सेकंड में डिसाइड करता है वो कॉन्वर्जेशन तू कहाँ लेकर जाएगा।
हम्म। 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 ओके, तो ये मेरी लाइफ का एक रीसेंट एक्सपीरियंस है।
हाँ।
मैं एक स्टार्टअप पर काम कर रहा हूँ। उस स्टार्टअप के लिए बेस ओके, आप everyone knows TikTok, people don't know कि टिकटॉक का सबसे बड़ा वेपन उनका एल्गोरिदम था।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
मतलब आपने अगर टिकटॉक खोला and if you start scrolling, TikTok को 20 या 25 पीसेस में पता चलेगा आपके दिमाग के बारे में, क्योंकि उनका एल्गोरिदम आपके दिमाग को स्टडी करता है।
अच्छा। हम्म। hmm. ओके। हम्म। काफी ठीक-ठाक एल्गोरिथम था इनका।
<laughs>
सॉरी, हाँ फिर <laughs> माफ करते रहेंगे बीच-बीच में हम लोग एक दूसरे को।
It's all good. No, no problem, bro.
<laughs>
No problem. तो बेसिकली लोगों को टिकटॉक एल्गोरिदम के बारे में ये नहीं पता है कि that algorithm was also designed by psychologist. मतलब टिकटॉक की कोर टीम में psychologist also took part, क्योंकि साइकोलॉजिस्ट का क्या काम क्या रहता है, to map out the human mind.
हम्म। okay. Okay.
अभी ह्यूमन माइंड इतनी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ होती है कि to map it out you need experience of years.
हम्म। Hmm.
मतलब एज अ साइकोलॉजिस्ट कि आप किसी को थेरेपी दे रहे हो, आपको उनके बारे में पता, पता चला है और ह्यूमन ब्रेन के बारे में भी पता चला।
हम्म, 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 हम्म।
सिमिलरली कल जाके कोई और पेशेंट आया, you learn more about the human brain.
Right.
तो an experienced psychologist always knows more.
Hmm, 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 hmm.
Similarly आप टेक्स्ट बुक से ह्यूमन माइंड के बारे में नहीं पढ़ सकते हो।
हम्म।
अगर आपको ह्यूमन माइंड के बारे में जानना है, आपको लोगों को पढ़ना चाहिए, आपको सिचुएशंस को पढ़ना चाहिए।
राइट।
एंड I feel कि एक्टिंग में, रेडियो जॉकिंग में, रेडियो में आ, ये स्किल काम आती है कि जितनी ज़्यादा आपकी साइकोलॉजी की स्किल होगी, आप उतने ज़्यादा अच्छे एक्टर बन जाओगे, उतने ज़्यादा अच्छे रेडियो जॉकी बन जाओगे।
हम्म। मैं सोच रहा था जब तू साइकोलॉजी की बात कर रहा था कि साइकोलॉजिस्ट टिकटॉक भी बना सकते हैं और बिग बॉस भी बना सकते हैं, देख।
हम्म, हम्म, नहीं, it's true.
<laughs> वहाँ पर भी, क्योंकि माइंड, मतलब मैं एक बार गया था, मुझे बुलाया था बिग बॉस के लिए, 2017 की बात है शायद, और, अ, मेरे सामने ऐसी कैमरा लगाया और मुझसे क्वेश्चंस पूछने शुरू किए उन्होंने, और वो दोनों साइकोलॉजिस्ट थे।
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
तो दे एक्चुअली वो देखते हैं कि आप किस तरीके से रिएक्ट करते हो सिचुएशन पर, और फिर अलग-अलग पर्सनालिटीज़ को उठा के एक जगह डाल देते हैं।
आपको भी बिग बॉस के ऑफर्स आए?
मैं काफ़ी सेन था मुझे लग रहा है उस टाइम पर।
हम्म,
<laughs> एक बार आया था 2017 में, काफ़ी आगे तक बात गई थी, फिर डिसाइड किया अभी नहीं, <laughs> रुक जाते हैं।
हम्म। tvf aspirants के बारे में बताओ, ये ये स्टोरी स्टार्ट कहाँ से हुई? क्योंकि अभी I feel कि एक आइकॉनिक सीरीज बन गई already, and I am sure this is just the start of a new innings for you also in many ways.
हम्म। Right, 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 right. हाँ यार, मतलब मुझे भी लग रहा है एक्चुअली, क्योंकि अ, अभी तक जो भी मैंने किया था वो बहुत ही फन स्पेस में था, और अ, ये एकदम से सीरियस एक्टिंग स्पेस, अ, वो ऐसा लग रहा है कि उसे एक्सप्लोर करने की एक नई जर्नी शुरू हुई है, मज़ेदार है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो शुरुआत हुई थी यार, अ, अरुणाभ को मैं जानता हूँ तीन, तीन, साढ़े तीन, चार साल से। तो मैं जब उनसे पहली बार मिला था, उनकी एक और सीरीज़ थी, अ, इनमेट्स। तो इनमेट्स के लिए मेरे पास कॉल आया था और कहा था कि एक, अ, छोटा सा कैमियो टाइप का तू करेगा, एक कास्टिंग एजेंसी का कॉल आया।
हाँ। हम्म, हम्म।
तो मैंने कहा यार किसके लिए होना है? कि tvf। मैंने कहा tvf के लिए तो हम मतलब चेयर बन जाएँगे, आप तो फिर भी एक्टिंग करवा रहे हो, आ जाएँगे।
<laughs>
तो मैं इनमेट्स के लिए गया और वो 30 सेकंड का कैमियो किया। और उसके बाद एक पार्टी में निधि सिंह को तो जानता है, निधि सिंह की बर्थडे पार्टी थी और वहां पर मुझे अरुणाभ मिले।
हम्म,
तो मैंने टैप किया उल्टा, तो बोला यार अरे ब्रो बढ़िया एक्टिंग किया यार तूने ब्रो।
हम्म। <laughs>
मैंने कहा भाई बड़ा आदमी तारीफ कर रहा है, ये तो मतलब कुछ अच्छा कर दिया। तो वहां से हमारा एक कॉन्वर्सेशन शुरू हुआ। उसके बाद हम लोग कई बार मिले, मेरे घर पे मिले, उनके यहाँ पर मिले।
हम्म, हम्म, हम्म,
अ, दोनों चाय पीते हैं <laughs> दोनों को, अ, पूरी और आलू खाने का शौक है।
हम्म, हम्म, और दोनों बहुत ज़्यादा स्मार्ट है, आप वो अंडरप्ले कर रहे हो।
तो अ, हाँ, अ, अ, एक थोड़ा हैंडसम भी है, <laughs> सॉरी अरुणा भाई।
<laughs>
<laughs> लेकिन तो वहां से वो कॉन्वर्सेशंस हो रहे, होने शुरू हुए और मैंने उनको कहा कि मैं उनको हमेशा कहता था मुझे करना है कुछ, बट आ, और मुझे ना, अ, स्केचेस करने थे tvf के यार, मुझे उनके स्केचेस बहुत कमाल लगते हैं।
हम्म,
क्या कहते हैं संचित, हैं, है ना?
हम्म।
तो मेरे को हमेशा से वो था कि मेरे को स्केचेस करने हैं।
<laughs>
मैं उनको बोलता ना मेरे को स्केचेस करने हैं, आप प्लीज़ बताना मेरे को कोई भी अच्छा स्केच होता है तो।
हम्म,
तो उन्होंने कहा हाँ, और मैंने कहा जब आपको लगे ना सही तब आप बताना, मतलब ये मत सोचना कि मेरे को फिट करना है तो कुछ भी दे दो।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो मैं दिल्ली में था, मेरे डैड की कीमो चल रही थी उस टाइम पर, और वहाँ पर उस टाइम पे कॉल आया कि यार ऐसा ऐसा है, एक हम लोग एस्पिरेंट्स कर रहे हैं और उसमें कैरेक्टर तू करेगा। मैंने कहा हैं, कहाँ जाना है, कब जाना है? तो उनका द्वारका ऑफिस था, वहाँ पर उन्होंने भेजा।
हम्म।
वहाँ डायरेक्टर जो अपूर्व कार्की थे, उनके साथ जैसे तेरे साथ वाइब है वो एकदम से वैसे ही क्रैक हो गया बस। तो उन्होंने कहा आप तो कर लोगे।
हम्म।
मैंने कहा बट ये एसके है क्या?
हम्म।
और फिर उन्होंने एसके डिफाइन किया मुझको, और एसके मुझसे बहुत अलग था।
हम्म।
और यार मैं ट्रेंड एक्टर हूँ नहीं, मतलब मेरा वैसा नहीं है कि मतलब I know किया ओह एसके सर तो ये करेंगे इसमें, हाँ, और फिर ये भी कर देंगे इसमें, <laughs> तो वैसा कुछ पता ही नहीं था अपने को।
हम्म। <laughs>
हम तो बिल्कुल नॉर्मल गए वहाँ पे, बस सुना एसके के बारे में, और उन्होंने मेरे को तीन सीन दिए।
हम्म।
तो तूने अगर एस्पिरेंट्स देखे तो इनिशियल जो आठ मिनट का मोनोलॉग है वो दिया और दो और सीन्स दिए।
हम्म। हम्म। And I felt कि you nailed the monologue, just by the way.
हाँ, तो मैं मैं हूँ फौजी का बेटा, तो मेरे को डिसिप्लिन तो आता है।
मतलब हम्म।
<laughs> टैलेंट को क्वेश्चन कर सकते हो, पर डेडिकेशन के साथ पूरी ईमानदारी से जो काम दोगे वो कर लूंगा।
हम्म।
तो मैं वो तीनों सीन करके पहुंचा वहां पर, और बिल्कुल स्टूडेंट्स की तरह मैंने सामने रखा।
हम्म।
मैंने कहा जी तीनों याद हो गए। बोलता अच्छा एक काम करते हैं, ये जो मोनोलॉग है वो करते हैं।
हम्म।
मैंने कहा ठीक है। यार मैंने दो टेक दिए होंगे, उन्होंने अपने फ़ोन पर रिकॉर्ड किया। बोलते हैं हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। मैंने कहा बाकी दो सीन? बोलते नहीं ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो मेरे को लगा ज़रूरत नहीं पड़ेगी मतलब आप कर ही नहीं पाओगे, आप जाओ, <laughs> उनकी ज़रूरत ही नहीं है।
<laughs> हम्म।
<laughs> लेकिन वो आठ मिनट का मोनोलॉग यार उन्होंने देखा, उन्हें लगा कि एसके कर सकता है और हो गया।
हम्म।
बट वही मैं कह रहा हूँ कि मैं ट्रेंड एक्टर नहीं हूँ, मेरे से इस शहर में बहुत अच्छे एक्टर्स हैं, बहुत काबिल एक्टर्स हैं। मैं मतलब एक आम लड़का हूँ जो रेडियो करता है और उसके कुछ एम्बिशंस हैं, वो कुछ करना चाहता है, और जो भी मुझे मिलेगा मतलब मैं पूरी डेडिकेशन के साथ कर दूंगा, वैसा सीन था।
But I feel कि आपकी नेचुरल फ्लेयर है एक्टिंग में, like you act through your eyes.
पता नहीं, मतलब मेरे को जब लोग बोल रहे थे कि आपकी आंखों के मूवमेंट में, और मुझे कुछ नहीं समझ में आता, क्योंकि देख जब तू एक्टर नहीं है रणवीर तो तेरे को एक एक सिचुएशन दी जाती है, और तू सिचुएशन में जो भी इमोशन जो तू फील करता है तू बस वो कर देता है।
हाँ। हम्म। हम्म।
When you are not a trained actor तो आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ से करनी पड़ती हैं। आई थिंक जो मुझे इसके बाद समझ में आ रहा है कि अगर आप चीज़ें यहाँ से करते हो वो ऑडियंस के दिल तक पहुंच जाती है, मतलब उनको दिख जाता है कि अरे कुछ तो किया है इसने।
हम्म। हम्म।
जैसे एक रिएक्शन है जब गुरी मुझको बोलता है कि साले तू तो लूजर है, पाँच साल से ही पड़ा हुआ है ना, छः साल से, क्या कर लिया तूने लाइफ में, मैं कम से कम बिजनेस तो कर रहा हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
और उसमें ना मेरी ये थुड्डी शिवर कर गई है, और वो कमेंट सेक्शन में सिर्फ ये, सर आपकी थुड्डी क्या हिली है, ओहो सर आपकी थुड्डी, और मेरे को आइडिया ही नहीं मेरी थुड्डी हिली थी, क्योंकि आई वाज जस्ट फीलिंग।
हम्म। <laughs>
तो मेरा अपना एक दोस्तों का ग्रुप है गैप्स, गोविंद अभिलाष प्रतुल सुरेंद्र, जैसे यहाँ पर ट्राइपॉड है मेरा गैप्स है।
हम्म। <laughs>
तो मैं बस ये सोच रहा था कि अगर ऐसा कुछ होता और मेरे को प्रतुल बोलता है कि तू साले सबसे बड़ा लूजर है तो मैं क्या करूंगा, and I could just see Pratul and Guri at that point in time, और मैंने रिएक्ट कर दिया जैसे मैं करता, और जनता बोल रही है आपकी थुड्डी, ओह, और भाई को आइडिया ही नहीं है कुछ।
हम्म। hmm. <laughs>
My acting is more about reactions, कि वो बंदा क्या कर रहा है उसके ऊपर आई रिएक्ट टू सिचुएशन।
हम्म। हम्म।
और दिल्ली का लड़का हूँ यार, एसके जैसे बहुत सारे मेरे यार दोस्त रहे हैं, मिडिल क्लास फैमिली से आता हूँ, तो ऐसा भी कुछ नहीं है कि मैं मेरे लिए एक अलग दुनिया में जाना था, you know, मेरे लिए बहुत ओह, काफ़ी अलग उसमें जाना था।
हम्म। हम्म।
कुछ कुछ एक्सपीरियंसेस थे जो मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखे हैं, जो शायद एसके ने देखे हों। सोशल बैकग्राउंड एसके का थोड़ा अलग है, ज़ुबान थोड़ी अलग है, उसका मैनरिज्म थोड़े अलग है, बट दैट्स अबाउट इट.
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब वो मुझे लगता है बहुत ऐसा ऐसा स्टडी करने वाला कुछ नहीं था, अ, दिल से कर दिया और वो शायद कनेक्ट हो गया यार।
हम्म। हम्म। रेडियो से आपने एक्टिंग सीखी है?
अब लगता है हाँ, पहले लगता था नहीं, मैं ये कैसे एक्टिंग सिखाएगा, यहाँ तो सिर्फ बातें करनी होती है। हाँ जी हाँ जी, क्या बात कर रहे हैं आप लोग? अच्छा अच्छा अच्छा, ये चलता है रेडियो पर कई बार कि आप गाने, आपका, आप एक गाना प्ले करते हो और जब वो गाना चल रहा होता है आप कॉलर के साथ बात करके उस कॉल को एडिट कर रहे होते हो।
हम्म। हम्म।
तो जब हम लोग प्रिटेंड कर रहे होते हैं कि हम पूरे टाइम वहाँ पर हैं, तो जब वो गाने चल रहे होते हैं हम बहुत कुछ और कर रहे होते हैं। और रेडियो में क्या है कि अ, तेरे पास एक पूरा हवाई जहाज जैसा कंसोल होता है, तुझे वो हैंडल करना है, तुझे म्यूजिक प्ले करना है, तुझे साउंड इफेक्ट चलाना है, कंग्रेचुलेशंस आप जीत गए,
हम्म। <laughs>
ये सब साउंड इफेक्ट आप मैनेज कर रहे होते हो, आप किसी से फोन पर बात कर रहे होते हो, तो आप बहुत सारी चीजें कर रहे होते हो।
हम्म।
वो आपको एज एन एक्टर ज्यादा अवेयर कर देता है, स्पॉन्टेनियस कर देता है कि आप कभी भी ब्लैंक फील नहीं करते हो कि कुछ उस एक्टर ने कुछ किया और आपको लग रहा है मैं क्या करूं, वो फील कभी नहीं आती है।
हम्म। हम्म।
आपके पास हमेशा चार चीज़ें होती हैं जो आप कर सकते हो।
हम्म।
तो as an actor radio helps, बहुत ही रिएक्टिव कर देता है आपको चीज़ों पर, सिचुएशंस पर।
हम्म। आजकल इंडिया में रेडियो का क्या सीन है, क्या हो रहा है? क्योंकि podcast का वेव आ रहा है, audio is changing, OTT is reaching out more, social media is reached out, तो रेडियो का what is the future according to you?
हाँ। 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 right, right. अच्छा पैसा दे रहे हैं हमको तो। <laughs> नहीं यार, रेडियो का अपना ऑडियंस है।
<laughs>
तो रेडियो की जो, जो भी, जब तू रेडियो की बात करता है, जैसे हम लोग टीवी में प्राइम टाइम बोलते हैं, रेडियो में हम ड्राइव टाइम बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
तो जब लोग ऑफिस जाते हैं, ऑफिस से आ रहे होते हैं, तो उनको हमेशा वो लगता है कि एक बंदा है जो उसी वक्त उस टाइम की बात कर रहा है। जब मैं बता रहा हूँ कि अगर आप यहाँ से यहाँ जा रहे हैं और यहाँ पर आपको ट्रैफिक मिलेगा बीच में, तो उसको पता है कि अरे मेरे साथ कोई बंदा है जो मुझे बता रहा है, I am talking to that person.
हम्म। hmm. हम्म।
वो जो एक्सपीरियंस है, और रेडियो में आप तू प्लेलिस्ट डिसाइड नहीं करता है, प्लेलिस्ट वो जॉक डिसाइड कर रहा है। तो वो जो गाना एकदम से कोई चल जाता है और वो जो ओ गॉड ये कौन सा गाना चल गया भाई, ये फील आ गई यार, वो एक्सपीरियंस रेडियो से कोई नहीं छीन सकता।
हम्म। <laughs>
और वो हमेशा से रहा है। रेडियो के साथ मुझे एक चीज़ हमेशा लगती है कि एड्स जो हैं वो थोड़ा इरिटेट करते हैं, वरना इतने प्यारे अ, अ, ये हैं, अ, क्या बोलते हैं उसको हम लोग रेडियो में क्या होती है कॉल्स वगैरह को क्या बोलते हैं, इंटरस्टेशियल, इंटरस्टेशियल बोलते हैं, इंटरस्टेशियल्स हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे मैं एक, अ, करता था शेंडी, प्रैंक कॉल सेगमेंट करता था यहाँ मुंबई में शेंडी, तो मैं कान फाड़ अभिलाष के नाम से था यहाँ पर।
<laughs> हाँ। हाँ। <laughs>
तो कान फाड़ लोगों को लगता था कान, मैं बता रहा कान, कान फाड़, क्योंकि रेडियो एक तो वो, तो वहाँ पर मैं शेंडी करता था।
हाँ, हाँ। <laughs> हाँ।
शेंडी का एक अपना फैन फॉलोइंग थी, अ, बहुत सारे और ऐसे, अ, you know popular segments हैं।
हम्म।
तो रेडियो को एंजॉय सब करते हैं गानों के साथ, कॉन्वर्जेशंस के साथ, इंटरस्टेशियल्स के साथ।
हम्म।
एक एड्स हैं जो थोड़ा सा इरिटेट करते हैं, तो उसको अगर कंट्रोल कर लेगा radio, I think is one of the most beautiful and lively mediums.
हम्म। हम्म।
मतलब वो जो बात कर रहा है आपके साथ, वो किसी एजेंडा के साथ बात नहीं कर रहा है, वो बस आपके साथ इंजॉय कर रहा है। एक रेडियो जॉकी है, आपका दोस्त है, आप उसको कॉल पे बात कर सकते हो, वो आपको गिफ्ट्स भी देता है <laughs> you know, वैसा भी दोस्त है, थोड़ा दिलदार दोस्त है, और फन है, जोक सुनाता है, बातें करता है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। <laughs>
रेडियो इवॉल्व करेगा क्योंकि सारे रेडियो स्टेशन अभी podcast स्पेस में भी जा रहे हैं, क्योंकि जितना कंटेंट
हम्म। ये ये सीन समझा दो कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है।
ऑडियो ऑडियो कंटेंट में रेडियो स्टेशन के आसपास भी कोई नहीं है। वो पिछले 20 साल से प्राइवेट रेडियो स्टेशन हिंदुस्तान में, तो 20 साल का कंटेंट आप 2 साल में तो कर ही नहीं सकते।
हम्म।
तो जो इंटरव्यूज उनके पास पड़े हुए हैं, ऐसे लेजेंड्स जो चले गए इस दुनिया से, उनकी कहानियां उनके पास पड़ी हुई हैं।
हम्म।
रेडियो स्टेशन के पास जो कंटेंट है, और स्पेशली जो म्यूज़िक का, बॉलीवुड का, you know, वो कंटेंट मुझे नहीं लगता podcast में आज की तारीख में, क्योंकि जो लेजेंड चला गया उसको आप कैसे रिकॉर्ड करोगे, नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
लेकिन रेडियो स्टेशन के पास वो है, जो कहानियाँ हैं, और रेडियो स्टेशन की तो स्ट्रेंथ ही है कहानियाँ सुनाना।
हम्म। हम्म।
तो उस कंटेंट को बहुत अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं। बहुत सारे रेडियो स्टेशन अलग अलग चीज़ें प्लान कर रहे हैं, कुछ लोग अपने podcast प्लेटफॉर्म लेकर आ रहे हैं, कुछ लोगों ने रेडियो को ही podcast कर दिया है।
जैसे?
तो एक रेडियो स्टेशन है जिसने पंद्रह बीस मिनट का एक सेगमेंट शुरू किया है, जो कि पूरा podcast है। एक क्यों, अब तो दो तीन रेडियो स्टेशन से, दो तीन रेडियो स्टेशन से podcast शुरू कर दिया है।
हम्म।
कहानियाँ बहुत सारी, जैसे बिग एफ एम जिसके लिए मैं काम करता हूँ, नीलेश मिश्रा उसमें अपनी कहानियाँ सुनाते हैं, अनु कपूर अपनी कहानियाँ सुनाते हैं, बॉलीवुड एक्सपीरियंसेस सुनाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो podcast चल तो बहुत वक्त से रहा था, उसको ठप्पा अब मिला है डिजिटल स्पेस में।
हम्म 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 हम्म।
और ये कहानियाँ मुझे लगता है धीरे धीरे रेडियो से निकल कर, क्योंकि डिजिटल कहानियाँ तो कहीं भी जा सकती हैं, सॉरी ऑडियो कहानियाँ तो कहीं भी जा सकती हैं, तो वो ऑनलाइन भी आएंगी, वो तेरे Instagram पे भी आएंगी, यूट्यूब पर भी आएंगी और चलेंगी यार।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो रेडियो के लिए एक्सपैंड करना ईजी है क्योंकि उनके पास एक लेजिट मीडियम है जहाँ पर कि वो गाने चला रहे हैं।
हम्म।
अब अगर तेरे को आज की तारीख में अपने गाने को हिट करवाना है तो कोई भी प्लेटफॉर्म यूज़ कर ले, you will not reach out to the masses जब तक तू रेडियो को टैप नहीं करता है।
हम्म।
इसीलिए आज की तारीख में भी अगर तेरे को कोई गाना हिट करवाना है, तेरे को रेडियो पर चलाना ही पड़ेगा।
हम्म।
एक टाइम एक टाइम के मुझे अभी भी लगता है कि फिल्म्स को अगर अपनी रीच बनानी होती है, फिल्म के बारे में जब कॉन्वर्जेशन शुरू होता है, सबसे पहली चीज़ जिसके साथ तुम एक फिल्म के का वो सेगमेंट जिसके साथ इंटरेक्ट करते हो, वो उसका म्यूजिक होता है। पहले म्यूजिक आता है और बोलता है भाई ये कौन सा गाना है। जैसे मैंने एक फिल्म की थी, वो फिल्म नहीं चली बट उसके गाने सुपर हिट हैं यार,
हम्म। कौन सी फिल्म थी?
दिल जंगली।
ओके।
तो उसके गाने मतलब पता नहीं एल्बम तुम लोगों ने सुनी है नहीं सुनी है, वो तुम एल्बम सुनोगे तुम बोलोगे भाई ये गाना इसका है, तो फिल्म नहीं देखी लेकिन गाना सबने सुना हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसी बहुत सारे ये सारे एक्सपीरियंसेस हैं जो रेडियो को मुझे लगता है और भी ज़्यादा उसका रीच को बढ़ाते हैं।
हम्म। I feel कि ऑडियो कंटेंट के साथ वो और बहुत कुछ भी कर सकते हो, जैसे मतलब ऑडियो कंटेंट को लेकर आप एनिमेशन डाल सकते हो उसमें and sell it as a YouTube.
हंड्रेड परसेंट। अरे वो तूने देखा है, वो सैंड आर्ट देखी है तूने?
नहीं।
जो सैंड आर्ट होती है, तो सैंड होता है, उसके साथ कहानियां बना, बना बोल रहा होता है बंदा।
ओके।
तो अगर तू एक ऑडियो कहानी बता रहा है जो साथ ही साथ सैंड पर उसके साथ एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है, और if someone is completing a painting तू सोच ना, मतलब तेरी कहानी के साथ वो पेंटिंग खत्म हो रही है।
हम्म। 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 <laughs> क्रेजी।
मैं आइडियाज कुछ ज्यादा नहीं दे रहा हूँ तेरे को, हैं?
नहीं नहीं, सही है, सही है।
तू तो पैसे कमा लेगा इससे, मेरा क्या होगा?
<laughs> आप, आप भी शायद पॉडकास्टर बन जाओगे। You have a podcaster in you, I feel.
हो सकता है, हो सकता है, है ना?
हाँ, और ये, ये एनर्जी बहुत कम podcast में होती है।
एक दोनों मिलके एक शो करें क्या? A R show.
हाँ, करते हैं।
ए आर, ए आर नहीं, रा नहीं करेंगे, रावण तो फ्लॉप हो गई है।
हम्म। <laughs> I feel कि लोग podcast को लेकर बहुत ज़्यादा हाइप्ड है।
हाँ।
I am doing it because I enjoy it. ये मैंने आपको वहाँ भी बोला था कि I, I, I am just doing it out of enjoyment and I am doing it selfishly, क्योंकि मुझे सीखने को मिलता है।
राइट। हाँ, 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 हाँ।
I get to learn experiences, I get to know stories, और ईजी कंटेंट है।
हाँ। हाँ। ईजी की बात हो रही है, मैं एक डिफिकल्ट काम कर लेता हूँ पहले।
<laughs>
सबसे डिफिकल्ट काम जो है। बट हाँ यार, फील तो है, और वो कॉन्वर्जेशन में मज़े हैं यार।
हम्म।
मतलब इतने सालों से जो मैं रेडियो में देख रहा हूँ, मेरे को जो मज़ा आता है वो बातें करने में आता है यार।
हम्म।
अ, क्योंकि इतने सारे किस्से सुनने को मिलते हैं। तेरे पास कितनी कहानियाँ बताने के लिए यार। तू मतलब थपलियाल से मिला है, थपलियाल से कितने लोग मिलते हैं?
बहुत ज़्यादा। हाँ।
तू बता रहा था देवांग थपलियाल कोई बंदा, मैं चार लोगों को नहीं जानता हूँ जो मेरे अलावा किसी और थपलियाल को जानते हैं।
<laughs> हाँ। <laughs> देवांग थपलियाल अब इस podcast का एक लेजेंडरी फिगर बन चुका है। I feel कि उनकी हिमालय की कहानियाँ लोगों के दिल में अभी जम चुकी है, and I feel we bringing him back.
हम्म। हाँ। हाँ।
But, uh, अभी we are talking to Abhilash Thapliyal.
Thapliyal.
और अभिलाष थपलियाल जी, uh, आप, आप, आप <laughs>
<laughs> ये पीस मत कर, बहुत अजीब लग रहा है। अभिलाष थपलियाल जी।
आपको भी फील आ रही है इस, इसकी वजह से। जो लिसनर्स हैं उन्हें पता नहीं है कि मैं खुद की चेस्ट को रब कर रहा हूँ, क्योंकि अभिलाष थपलियाल की वाइब यही है।
दिल से दिल।
इनको हग करके जो आपको फील होगा, ओ, ओ गॉड।
ओ गॉड, ये अभी एम्बैरेसिंग हो रहा है, ये बंद कर सकते हैं हम दोनों।
<laughs> नहीं, पर आ, आपकी टच भी बहुत ज़्यादा अलग है। जितने भी थपलियाल होते हैं उनकी टच बहुत अलग होती है। I genuinely feel that. या I don't know, पहाड़ी होते हैं उनकी टच अलग होती है। पहाड़ी boys <laughs> in a very brotherly way.
ये जो साइलेंस है ये और लंबा भी खींच सकता है अगर ये बातें इसी ट्रैक पर चलती रही तो।
<laughs>
आ, हाँ, तो हम लोग क्या बात कर रहे थे?
आपके टच के बारे में बात कर रहे, आपके दिल के बारे में बात कर रहे थे।
मेरे टच के बारे में। मेरा टच, मेरा टच बड़ा कमाल का है ब्रो। मतलब मेरा तो फोन भी अलग लेवल पर, वो फोन निकल के बोलता है क्या टच है आपका, ओहो हो, बाकी कोई अनलॉक करता तो फील ही नहीं आती, आप अलग करते हो।
<laughs> हम्म, मैं आपको एक सीरियस चीज कहूँ, आपके दिल के अंदर बहुत ज्यादा लव है फॉर, फॉर लाइफ।
बोला। हाँ क्या? क्यों तेरे को ऐसा लगता है? और ये एसके को देखने के बाद मुझे बहुत सारे लोगों ने कहा कि वो शायद आपका एक्सटेंशन है।
Hmm, I agree, I agree. जब मैंने भी एसके को पहले, पहले देखा, मेरे को लगा हाँ, this is definitely Abhilash putting himself into the character. क्यों आपके आंखों के थ्रू जो इमोशंस निकल कर आते हैं ना, a lot of that has happiness as a base.
हम्म। hmm. Hmm, hmm, could be.
तो I don't know कि what has gone right in your upbringing और your married life, और I think it's your married life just by the way, from what I have heard, Maybe your upbringing also for sure, बट <laughs>
हम्म। हाँ। oh. हाँ। माँ बाप को तूने डिस्कार्ड कर दिया ना एकदम से। हाँ, माँ बाप तो ठीक है आपके, लेकिन आपकी बीवी, ओ हो हो।
जी हाँ।
नहीं, जो जो स्टोरीज मैंने सुनी है about your relationship, I think लोगों को उस रिलेशनशिप के बारे में ज़्यादा नहीं पता, एंड I feel कि it's your strength, it's your source of happiness.
हाँ। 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 Could be, could be यार, मतलब वो स्ट्रेंथ तो फॉर श्योर है।
Hmm.
सोर्स ऑफ हैप्पीनेस के बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे।
<laughs>
बट हाँ यार, मतलब तेरे को जैसे रणवीर, आई एम श्योर तेरी लाइफ में एक बंदा होगा जब तेरी बिल्कुल भसड़ हो जाती होगी ना लाइफ में, जब अच्छा चल रहा होता है तो सबसे बात करेगा, लेकिन जब तू बिल्कुल ऐसा लगता है अब क्या करना है यार, तो एक बंदा होगा जिसको तू कॉल करता होगा, तेरे को पता है वो बंदा कौन है।
Hmm. Hmm.
मेरे लिए वो बंदा अनुभूति है। अ, कि लाइफ में जब भी, क्योंकि वो, वो एक लाइफ में अनबायस्ड ओपिनियन और अनबायस्ड डायरेक्शन ना बड़ा ज़रूरी है। मेरे लाइफ में है कुछ कुछ लोग हैं, अ, कुछ फ्रेंड्स हैं, अ, कुछ मेंटोर्स हैं जिनको मैं कॉल करता हूँ, बट वो पहला मेरा एक, एक, अ, सोर्स ऑफ डायरेक्शन है, राइट डायरेक्शन कि मैं क्या करना चाहिए अभी ऐसी सिचुएशन में, और ये बहुत फ्रीक्वेंटली होता रहता है। तो आई रियलाइज हाँ उससे फ़र्क तो पड़ता है, क्योंकि हमारे बड़े सारे दोस्त होते हैं, एक सेट ऑफ फ्रेंड्स होता है जिनके साथ आप शराबें पीते हो, आप पार्टियां कर रहे होते हो, आप घूम रहे होते हो, आप जोक्स क्रैक कर रहे होते हो, एक सेट ही होता है।
Hmm.
लेकिन एक सेट होता है जिनके साथ आप इमोशनली कनेक्ट करते हो, जिनको शायद आप 4 साल में एक बार कॉल करते हो, लेकिन जब आपकी पापा की तबीयत खराब होती है ना तो आप उनको कॉल करते हो, आप वो पार्टी वालों को नहीं करते हो।
Hmm.
वो जो दूसरा सेट है ना वो, वो सबसे क्लोज है।
Hmm.
मेरे को लगता है इसीलिए इमोशंस की भी वो वैल्यू है।
Hmm.
तो जिनके साथ आप उस लेवल पर कनेक्ट करते हो वो बड़े प्रेशियस हैं यार लाइफ में, उन्हें कभी मत छोड़ना यार, क्योंकि आप कई बार उनको फॉर ग्रांटेड ले लेते हो।
Hmm. Hmm.
और मेरे को लगता है एसके भी वही दोस्त था इस, इस सीरीज में, है ना।
Hmm. Hmm. Hmm.
कैसे मैंने प्लग इन किया देखा, easy baby like.
<laughs> I'm going to plug back. I'm going to plug back to your marriage <laughs> and say कि प्यार दोस्ती है।
तो मतलब क्यों प्यार प्यार हो सकता है, दोस्ती दोस्ती हो सकती है, हो सकता है नहीं?
ये आपको लगता है? You don't, you don't feel कि प्यार फेड अवे हो जाता है थोड़ा?
नहीं, शायद नहीं होता।
आप अभी भी रोमांटिक हो? कितने सालों से आपकी?
डिफाइन कैसे करेगा रोमांस को, वो है मतलब।
तो एक लव लैंग्वेजेस का कॉन्सेप्ट रहता है, मतलब हर इंसान के अलग-अलग लव लैंग्वेज होते हैं।
हाँ, हाँ। हाँ।
Uh, someone is, has physical touch as a love language, जैसे I have with you, लाइक <laughs>
right, हाँ। हाँ। जी हाँ, जी हाँ रणवीर जी, बोलते रहिए, बोलते रहिए। <laughs> Right, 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 right,
किसी की वर्बल लव लैंग्वेज होती है कि I love you, you are beautiful, ये वो। uh, किसी की क्वालिटी टाइम की लव लैंग्वेज होती है कि I want to spend time with you, that is my way of showing that I love you.
right, right,
किसी की, uh, gifting, material based love language होती है कि take this gift, I love you.
okay. हम्म, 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 हम्म।
और एक फिफ्थ होती है, फिफ्थ वाला एक्ट्स ऑफ सर्विस होता है कि आपने चाय बना दी, आपने किसी के लिए खाना पकाया, आपने आई डोंट नो,
हाँ। तो जो चाय वाला है अगर वो बोल, वैसे बोल के चाय बनवा रही है तो फिर काउंट होगा या नहीं होगा?
नहीं नहीं, अ, ऑटो-, ऑटोमेटिक चाय बनाओइंग।
<laughs> बट ये सब कुछ जो तू बोल रहा है मुझे लग रहा है कि वो सब कुछ, अ, अभी भी है यार।
हाँ।
मतलब वी टॉक वी, अ, जो तू स्पेंड टाइम वाला बोल रहा था, क्वालिटी टाइम, मुझे वो लग रहा था कि अब आज की तारीख में जब लॉकडाउन है और आप साल डेढ़ साल से 15 महीनों से एक साथ में हो, इस टाइम पर ये टेस्टिंग टाइम्स है यार।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब कई दोस्त तो बड़े दुखी हैं मेरे, बट मेरे को बड़ा मजा आ रहा है।
आप, आपको एक और चीज़ बताऊं, सॉरी आई हैव टू शेयर।
हाँ बोलना, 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 बोलना।
तो एक वर्ल्ड रिनाउंड रिलेशनशिप एक्सपर्ट है, she is probably the top relationship coach in the world, उनका नाम है एस्थर पेरेल, ठीक है।
अच्छा, okay, उसका नाम भी एस के है। <laughs> हाँ, एस्थर, एस्थर, हाँ।
<laughs> एस्थर पेरेल बहुत वर्ल्ड रिनाउंड है।
ओके।
तो she said कि उनकी एंड I think वो कुछ सिक्सटी इयर्स की है।
ओके।
तो she said कि in her full life she has not seen a phase like this.
Okay.
और लॉकडाउन में वर्ल्ड वाइड रिलेशनशिप्स पर सेम इफेक्ट हुआ है कि every relationship has gotten fast forwarded. मतलब अगर आपका ब्रेकअप होना ही था वो ब्रेकअप हो गया, और अगर आपकी रिलेशनशिप और स्ट्रॉन्ग, हाँ।
हम्म। हो गया है। स्ट्रेंथन होनी थी तो हो गई है। वो मुझे लगता है जो लैटर पार्ट तू बोल रहा है वो मेरे साथ हुआ है। अ, और मुझे रियलाइज हो रहा है कि यार अगर आपका वो पार्टनर सही नहीं है तो आप जब एक नॉर्मल लाइफ में होते हो, 8 घंटे आप ऑफिस होते हो, 4 घंटे कहीं और होते हो, 8 घंटे 9 घंटे सो रहे होते हो, तो आपका टाइम निकल जाता है।
हम्म, हम्म,
लेकिन when you are spending every damn moment with that person, then you realise कि अरे ब्रो ये तो करेक्ट है यार, अब वो और ज़्यादा वो रियलाइजेशन और स्ट्रांग है।
hmm, hmm, हम्म, हम्म।
तो ये चा-, जो तूने 5 पॉइंट्स बताए, मुझे लग रहा है कि वो जब जब तू बोल रहा था मैं, वो सब कुछ हो रहा है अभी लाइफ में।
I have a question, ठीक है?
हम्म।
मेरे को लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप का लॉजिक समझ, समझ, समझ आ गया कि ओके आपकी कंपैटिबिलिटी बन जाती है, अंडरस्टैंडिंग बन जाती है।
हम्म।
पर जब आप एक रिलेशनशिप स्टार्ट कर रहे हो आपको कैसे पता चलता है कि okay is this the person for me और नॉट? मतलब इनिशियली
कुछ नहीं पता लगता, ये अभी आके सब बोलते हैं, आ, मेरे को लगता था, आ, अब वही एक्टिंग वाला जो है ना कि, आ, जैसे कैरेक्टर हिट हो गया था, आ, मेरे को लग रहा था, you know, I have to be in this moment.
<laughs>
कुछ नहीं पता होता है, कुछ नहीं पता होता है। आप बस रिलेशनशिप में आते हो और आप उस बंदे के साथ टाइम स्पेंड करते हो और आप उसको रे-, आप, और ये रियलाइजेशन भी रोज चेंज हो रहे होते हैं।
हम्म,
ऐसा नहीं है कि तेरे को 5 दिन में तेरे को लगा कि यार अब बंदी बड़ी सही है यार, सारी बातें मानती है, तो 2 हफ्ते के बाद या 1 साल के बाद भी सेम चीज़ें होंगी।
हम्म,
ए-, एवरीवन इवॉल्व्स, नहीं? हम लोग थॉट प्रोसेस में इवॉल्व करते हैं, हम जिस तरीके से लाइफ लीड कर रहे होते हैं, जो हमारी एस्पिरेशंस होती हैं, जो हमारा ईगो होता है, सेल्फ रिस्पेक्ट, सब कुछ इवॉल्व कर रहा होता है, या तो नीचे जाता है ऊपर जाता है, तो सब कुछ तो बदल रहा होता है।
हम्म, हम्म। बट ये थोड़ी रिस्की गेम होती है ना अगर आपकी एवोल्यूशन कॉन्स्टेंटली हो रही है तो, तो
हाँ, ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स, मतलब अगर तू बहुत ज़्यादा जल्दी इवॉल्व कर रहा है और अगला बंदा पीछे रह गया तो फिर <laughs> तो, तो फेल हो गया क्लास में।
हम्म, तो फिर जो लोग कहते हैं कि वर्क ऑन योर रिलेशनशिप, तो how long are you married अभी?
<laughs>
टेन इयर्स?
भूल गया यार, 6 साल, 6 साल।
छः साल। बट
लेकिन मैं अनुभूति को जानता हूँ, अ, 2001 से, स्कूल 8 स्टैंडर्ड, 8, हाँ, सेवन्थ एट स्टैंडर्ड, अम, और रिलेशनशिप शुरू हुआ था दो हज़ार थर्ड नवंबर 2007, ठीक है।
वाह। <laughs> मतलब कितने, चौदह साल हो चुके हैं, तेरह साल।
हाँ, आप, आप भी करो ना कुछ कैलकुलेशन वगैरह, आप पूछ रहे हो यार, मतलब कुछ तो आप भी करोगे ना यार। और फिफ्टींथ अप्रैल 2015 को शादी हो गई थी।
<laughs> हम्म, ये हमारे हाइलाइट्स चैनल, क्लिप्स चैनल के लिए एक TRS क्लिप बन गया है।
हाँ
My twenty year relationship gave me strength, या <laughs> ऐसा कुछ कुछ ऐसा।
है, ऐसा हो सकता है क्या?
हाँ हाँ, जो भी, we'll come up with a title. SK
आय, हाय, हाय, नहीं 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 संजीव, तूने यहाँ पे दिल ले लिया बताए, मतलब ये मतलब हो गया तेरा अब।
sk sir के प्यार की कहानी।
sk sir की प्यार की कहानियां शुरुआत हुई 2001 में।
मेरे प्यार से मुझे ताकत मिली।
<laughs>
पता है, हमारे एक मेंटर है जिनके साथ हमने हमारा पहला hindi podcast शूट किया था, उनका नाम है राधाकृष्णन पिल्लै।
हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा,
वो चाणक्य नीति पर बुक्स लिखते हैं।
ओके।
तो उनके podcast का टाइटल इनिशियली हमने रखा था चाणक्य की आत्मा इनमें घुसकर किताबें लिखती है। <laughs> For clicks, for clickbait, for views, for podcast culture.
तो तुम ये भी कर सकते हो ना, पिल्लई साहब ने ज्ञान की घुट्टी पिल्लाई पिल्लाई पिल्लाई, सेकंड मोमेंट।
<laughs> हाँ, नाइस नाइस। आपको यूट्यूब चैनल स्टार्ट करना चाहिए। आप <laughs> ओके।
यार क्या क्या करूं मैं, तू बता। रेडियो मैं कर रहा हूँ, एक्टिंग मैंने शुरू कर दी है, मतलब कंटेंट जो है डिजिटल मीडिया पे थोड़ा थोड़ा क्रिएट कर रहा हूँ, यूट्यूब भी शुरू, यार कैसे होगा इतना सब। पॉलिटिकल सटायर का हमारे ऊपर प्रेशर डाल रखा है मफलर मैन का, मतलब क्या क्या करें हैं,
हम्म। और आप एक बैलेंस्ड इंसान भी हो, क्योंकि आपकी बैलेंस, आप बहुत ज़्यादा बैलेंस इंसान हो।
वो नहीं, वो नहीं पता। देख रणवीर, हाँ पता नहीं,
मतलब आपकी खुद की फैमिली लाइफ भी है, लव लाइफ भी है।
Right right right.
People in in Mumbai tend to lose out on that aspect of life.
पर शायद है ना वो उसका रीजन ये भी होता होगा कि, कि आप जब यहाँ पर आते हो ना, आप कहाँ से आ रहे हो।
Hmm.
जैसे मेरा स्ट्रगल, मैं हमेशा बोलता हूँ, मेरा स्ट्रगल वो नहीं रहा कि दो वक्त की रोटी नहीं थी जी, ट्रेन के स्टे-, स्टेशन पे सो रहा था जी, वो स्ट्रगल नहीं रहा है।
<laughs>
और कई लोग वो कहानियाँ बना भी रहे होते हैं, you know, बहुत लोग कहानियाँ बना, आई एम श्योर तेरे को पता होगा यार, जब तू कहानी सुन रहा होता है तो तेरे को पता लगता है ना कि ये तो ऐड किया हुआ है, ये थोड़ा सा मतलब आपने,
हाँ, ये नहीं पता था। हाँ, मतलब मसाला फील होता है, बट आई फील कि कोर।
हाँ कुछ कोर, हाँ कोर राइट करेक्ट होता होगा, लेकिन उसमें ऐड ऑन करते।
हम्म।
तो मेरी, मेरा स्ट्रगल कभी भी वो दो वक्त की रोटी का स्ट्रगल नहीं था।
हम्म।
मैं एक स्टैब्लिश रेडियो जॉकी था और मेरा स्ट्रगल ये था कि जो मेरा स्टैंडर्ड, और मेरे को लगता है हिंदुस्तान में बहुत सारे लोगों का स्ट्रगल है कि हम एक नौकरी कर रहे हैं, हमें उससे पैसा मिल रहा है, बट हमें उससे कुछ ज़्यादा करना है। तो मेरा स्ट्रगल वो कुछ ज़्यादा करने का स्ट्रगल था।
हम्म।
मैं जब यहाँ पर आया था पंद्रह तारीख, पंद्रह अप्रैल दो हज़ार पंद्रह तक मैं एक अच्छा खासा नाम था दिल्ली में रेडियो स्पेस में।
हम्म। हम्म।
सोलह तारीख को मैं नौकरी नहीं कर रहा था, शादी के अगले दिन स्ट्रैटेजी <laughs> शादी करते ही रिजाइन।
<laughs>
<laughs> तो मैं जब यहाँ पर आया तो अनुभूति के साथ आया, मैं जॉबलेस था छः महीने। जॉबलेस मतलब ऐसा नहीं था कि नौकरी नहीं थी, बट छः महीने का वो ब्रेक था जहाँ पर आप रेडियो स्टेशंस के ऑब्वियसली स्लॉट्स होते हैं, तो आप <clears throat> उसमें ट्राई कर रहे होते हो कि कहाँ पे हो सकता है, कहाँ पर एक स्लॉट मिल सकता है।
हम्म।
तो वो मेरा स्ट्रगल था कि इसके अलावा क्या किया जा सकता है, और उसमें यार मतलब बहुत बड़ा, अ, रोल प्ले किया है मेरी बीवी ने।
हम्म।
तो, तो जो तू बोल रहा है कि रिलेशनशिप जो यहाँ मुंबई के रिलेशनशिप है, वो शायद जो रिलेशनशिप यहीं पर बनते हैं और बहुत ज़्यादा एस्पिरेशन साथ में लेकर दो लोग आ रहे होते हैं, तो वो भी एक फील्ड के दो लोग होते हैं, उसमें भी बड़े, अ, फ्रिक्शन रहता है, मुझे ऐसा लगता है।
जैसे?
मतलब दो एक्टर्स हैं या दो रेडियो जॉकीज हैं, तो आई एम श्योर कि एक ज़्यादा सक्सेसफुल है और एक कम होगा। कभी ऐसा तो हो नहीं सकता तेरी मेरी सैलरी बराबर, तेरा मेरा फेम बराबर, तेरे मेरे नंबर्स बराबर, ऐसा तो कभी नहीं होता होगा। कोई एक आगे रहेगा, कोई एक पीछे रहेगा, तो वो ईगो क्लैश कहीं ना कहीं तो आई एम श्योर होते होंगे यार, और वो इम्पैक्ट करता ही है रिलेशन।
हम्म। इसलिए आई फील कि अ गुड करियर स्ट्रैटेजी अब ड्यूअल करियर्स बन चुकी है, मतलब अलग-अलग चीज़ें करो, जैसे कि आप कर रहे हो।
हम्म।
हाँ, मतलब ये भी हो सकता है कि दोनों एक ही करियर कर रहे हो और बहुत अच्छा कर रहे हो और बहुत ही कंपैटिबल हो, बट वो बहुत इवॉल्व थॉट है, इज़ what I feel.
हम्म। हम्म।
हो सकता है कि मतलब
ये ये लॉजिक है कि जब लोग कहते हैं कि okay work on your relationship, मतलब एक्चुअली वो क्या होता है इन मैरिड लाइफ?
और लगी पड़ी है रिलेशनशिप की, सही करो इसको। <laughs> कुछ तो दिक्कत है आपके में।
<laughs> आपको भी करना पड़ता है वो?
देख, एफर्ट तो हर रोज है ना।
ये एफर्ट के बारे में, एफर्ट को ब्रेक डाउन करो।
मेरे को लगता है कि जब भी तू अपने कंफ तू हर एक चीज़ अपने कंफर्ट में करता होगा रणवीर, मतलब नोइंगली और अननोइंगली।
हम्म। हम्म।
मेरा कहना कि एक काम करते हैं, चल चाय पीते हैं, और तेरा कहना नहीं मैं तो कॉफ़ी पीता हूँ, ये इसमें भी मेरा एफर्ट है, या तेरा एफर्ट है, तू जहाँ बोल रहा है ठीक है हाफ कप चाय पी लेते हैं ना। तो कई चीज़ें दिल, ऑब्वियसली तू एक इंडिविजुअल है ना, तेरी अपने कॉल्स है ना लाइफ के, तेरे अपने डिसीजंस है ना, उन डिसीजंस को कई बार हल्का सा ट्वीक करना पड़ता है।
हम्म।
और ये सिर्फ रिलेशनशिप में नहीं है, ये हमारे पेरेंट्स के साथ है। जब माँ बाप बोलते हैं बेटा दो दिन में एक बार कॉल कर लिया कर, तेरा नहीं है मन कॉल करने का, लेकिन तू दो दिन में एक बार अपना टाइम निकालता है और तू बात करता है।
समझा।
एंड आई थिंक तेरे जितने भी लिसनर्स हैं और जितने व्यूअर्स हैं उनको मैं कहना चाह रहा हूँ, ये हमारी लाइफ का एक बड़ा मेजर स्ट्रगल है जहाँ पर हम लोग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस रिलेशनशिप्स को दे रहे हैं, करियर को दे रहे हैं, हम लोग पेरेंट्स को कहीं भूलते चले जा रहे हैं।
हम्म।
मेरे कई दोस्त हैं, मैं उनसे बोलता हूँ लास्ट टाइम घर कब गया था, वही अपना, इससे मैंने बात की, होली दिवाली जाता हूँ मैं।
<laughs>
तो मतलब, और ये सिर्फ संचित एक एग्जाम्पल है, हम सब उसी संचित है, हम सब कहीं ना कहीं जो होली दिवाली पर घर जा रहे हैं या चार महीने में एक बार घर जा रहे हैं या दो हफ्ते में एक बार पेरेंट्स से बात कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
आई लॉस्ट माई डैड तीन महीने पहले, उसके बाद आई रियलाइज आई, और मैं पहले भी बात करता था दो तीन दिन में एक बार, लेकिन घर पे होता था पापा है तो ठीक है पापा संभाल लेंगे घर पे, कोई प्रॉब्लम नहीं।
हम्म। हम्म।
Now I talk to my mother every day. मैं अपने, जब मैं अपने करियर के लिए अपनी ज़िंदगी का सब कुछ सैक्रिफाइस करने के लिए तैयार हूँ, मैं अपनी माँ के लिए पाँच मिनट नहीं निकाल सकता हूँ क्या?
हम्म।
और मुझे कुछ बोलना भी नहीं है, मुझे सिर्फ सुनना है यार उनको फ़ोन करके।
हम्म।
तो हम लोग हमेशा, हमारा जो इंपॉर्टेंस है, मुझे लगता है इसके बारे में भी कॉन्वर्सेशन होनी चाहिए कि हम अपने पेरेंट्स के साथ जो रिलेशनशिप है उसको स्ट्रेंथन कैसे कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग हमेशा अपने स्पाउस के साथ, अपने पार्टनर को खुश रखना या उसके लिए क्या करना, इसके बारे में बहुत सोच रहे होते हैं।
हम्म। हम्म।
पेरेंट्स के साथ भी एक, एक और वो हम हर जगह कर रहे हैं यार। जो मैं तुझे बोल रहा हूँ चाय और कॉफ़ी का एग्जाम्पल, कि तू आधा कप कॉफ़ी शायद चाय मेरे लिए पी ले तो वो भी तेरी तरफ से एक एफर्ट है।
हम्म। हम्म।
वो एफर्ट्स हर रिलेशनशिप में हम अपने बॉसेस के लिए नहीं करते क्या यार?
हम्म।
जब कॉर्पोरेट में होता है ना, वो बोलता है कि एक काम कर बेटा, फाइल भेज दे मेरे को, और तुझे पता है वो फाइल वो अपने नाम से आगे फॉरवर्ड करने वाला है।
हम्म।
हम कर रहे हैं ना, वो दो घंटे दे रहे हैं ना, क्योंकि हमारे लिए करियर इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
तो तेरे लिए क्या इंपॉर्टेंट है लाइफ में, तो उसी के लिए एफर्ट करेगा।
हम्म।
जिसको हिमालय के टॉप पे चढ़ना है वो उसके लिए एफर्ट करेगा, जिसको करियर में एक सर्टेन नंबर्स चाहिए वो उसके लिए एफर्ट करेगा, जिसको एक अच्छा रिलेशनशिप चाहिए वो उसके लिए एफर्ट करेगा।
हम्म।
तो सब कुछ तो कंफर्ट में हो नहीं सकता है, मुझे ऐसा लगता है। कितना <laughs> ज्ञान देता हूँ मैं, I am too good.
नहीं, नहीं, I love it.
Sanchit आप आओ कभी प्लीज, हाँ कुछ भी हो तो ओनली पाँच लाख रुपए एक घंटे का।
<laughs> आपको एक कंट्रोवर्शियल चीज़ बताता हूँ जो मैं मैं संचित को कहते रहता हूँ।
बोलना। क्या क्या?
ओके ओके अगर आप मुंबई की हिस्ट्री पढ़ोगे, ठीक है, तो मुंबई की हिस्ट्री क्या है कि यहाँ एक्चुअली आइलैंड्स हुए करते थे एंड उसको रिक्लेम किया गया कि they made artificial land, ठीक है।
हाँ हाँ। हाँ, राइट। राइट। उसको बना, राइट, हाँ हाँ।
हर शहर की अलग एनर्जी होती है, मतलब अगर आप गोवा चले गए तो वहाँ की एनर्जी अलग होती है, दिल्ली चले गए वहाँ की एनर्जी अलग होती है।
हम्म। राइट। बात बहुत अलग है, हाँ।
<laughs> नहीं, दिल्ली भी प्यार, प्यारा शहर है। There are there are <laughs> I feel कि हर हर शहर की के पॉजिटिव्स होते हैं कि नेगेटिव्स भी होते हैं।
of course, मैं मैं तो कुछ कहा ही नहीं, मैंने कहा बहुत अलग है। हम्म।
मुंबई का एक बड़ा पॉजिटिव है कि यहाँ की एनर्जी बहुत ज़्यादा अलग है, यहाँ की करियर अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा है, नेटवर्किंग अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा होते हैं, एम्बिशन ज़्यादा होती है।
हाँ।
मतलब अगर आप यहाँ आ गए, no matter what you have done, even if you are Shahrukh Khan, आप स्टिल आप नेक्स्ट गोल के बारे में सोचते रहोगे, करेक्ट?
हाँ। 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 बिल्कुल बिल्कुल, हाँ।
और ये इंडिया के और किसी भी शहर में नहीं है।
हम्म।
थोड़ा सा बैंगलोर में मुझे ये दिखाई देता है, but this is one area में मुंबई is amazingly different. और जो लोग मुंबई में शिफ्ट हो जाते हैं दे ऑल्सो सेंस it कि हाँ ये बहुत अलग शहर है, यहाँ की एनर्जी बहुत अलग है।
हम्म। हम्म।
We'll talk about this also.
hmm Hmm.
But यहाँ का एक नेगेटिव एस्पेक्ट है कि हर कोई इंसान, including my grandfather, including my नानी, हर कोई तभी भी उस एज में भी थोड़ा सा एम्बिशियस रहता है।
hmm. हम्म। हम्म हम्म।
और उस एम्बिशन की वजह से आपकी, आप वो जो एनर्जी की बात कर रहे थे ना कि आपकी जो प्रायोरिटी है आप उस प्रायोरिटी में अपनी एनर्जी डाल दोगे, तो मोस्टली आप ऑटोमेटिकली अपने प्रोफेशनल लाइफ में ज़्यादा एनर्जी डाल देते हो as compare to your relationships.
हम्म हम्म। काम कर रहे हो, हाँ हाँ हाँ। but मुझे Ranveer वो लगता है कि ये तो सिर्फ, ये सिर्फ बम्बई की बात नहीं है, ये हमारी जनरेशन के लिए बोल रहा हूँ मैं। जब तू टिकटॉक का एग्जाम्पल दे रहा था, लड़के चौबीस चौबीस घंटे, चौबीस घंटे, अट्ठाईस घंटे दिन के टिकटॉक को दे रहे थे। और मैं सिर्फ मुंबई दिल्ली की बात नहीं कर रहा था, मैं बात कर रहा था उत्तराखंड की भी, मैं बिहार की भी बात कर रहा हूँ, मैं उड़ीसा की भी बात कर रहा हूँ, मैं साउथ की भी बात कर रहा हूँ। वो एम्बिशन बाय डिफ़ॉल्ट, क्योंकि हमारे पास जो आइकॉन्स रहे हैं जिन्होंने हम लोगों को बताया, तू भी आइकॉन है, तू भी जब बात करता है किसी चीज़ के बारे में, और मैं तेरे कई वीडियोस देखता हूँ जहाँ पर कि तू बहुत बहुत इवॉल्व थॉट्स की बात कर रहा होता है यार। We need people who talk like that, who talk about personal life. Ambition के ऊपर तो कितनी किताबें लिखी जा चुकी हैं ना, बताया ना हमें क्या क्या करना होता है। और ये जनरेशन तो कितनी प्रोग्रेसिव है यार, हम लोग ग्लास सीलिंग डिस्कस कर रहे हैं, हम लोग सेक्सिज्म डिस्कस कर रहे हैं, तो हम लोग फैमिली को डिस्कस क्यों नहीं कर रहे हैं? और मैं एक और चीज़, जब तू वो बोल रहा था एनर्जीज की बात, मैं किसी से बात कर रहा था, उसने कहा मेरे को कि, और ये बड़ा ही रिलीजियस थॉट था कि जो सागर समुद्र मंथन हुआ था जिसमें से कि अमृत निकला था, वो समुद्र मंथन था। तो जब भी समुद्र के पास कोई चीज़ होगी तो वहां पर दोनों चीज़ें बहुत होंगी, अमृत भी होगा और विष भी होगा। और बोलते हैं लक्ष्मी का वास जो है वो समुद्र में है। उस कारण से तेरी जो फाइनेंशियल कैपिटल है दुनिया में, मैं सिर्फ हिंदुस्तान की बात नहीं कर रहा हूँ, दुनिया
न्यूयॉर्क, मुंबई, बीजिंग, जो भी हम्म,
सब तेरे को ज्यादातर समुद्र के पास नजर आएंगी, you know.
इसका हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है कि यहाँ पोर्ट्स होते थे, फिर इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम।
पोर्ट्स होते थे और हाँ, लेकिन पोर्ट्स तो बहुत सारे होते थे ना यार।
हम्म, गोवा भी है।
मतलब पोर्ट तो तेरा अ, मद्रास में भी था, गोवा में भी है।
हम्म, हम्म,
गोवा सबसे चिल जगह है।
Correct.
No financial ambitions. तो उसका बहुत सारे, बहुत सारे फैक्टर्स I am sure होते होंगे, बट एक एस्पेक्ट ये मेरे को किसी ने बताया था और मेरे को चमका, मेरे को हाँ मतलब पॉइंट तो है इसका।
वो जो कंट्रोवर्शियल चीज़ थी वो ये है कि ओके, जो भी मेरे टीम मेंबर्स हैं वो मोस्टली ऑल ओवर इंडिया से है, कोई नागपुर से है, कोई बनारस से है, कोई जयपुर से है, गुजरात गुजरात से भी है।
हम्म। गुजरात मत भूल तो यार, गुजरात वाला तो ध्यान से सुन रहा है।
<laughs> और I feel कि इन सारे लोगों के पेरेंटल रिलेशंस ना मुंबई के मुंबई किड्स के पेरेंटल रिलेशन से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है।
हाँ। हम्म, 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 हम्म,
And I would go back to each person's childhood. A childhood in Banaras is better than a childhood in Mumbai, क्योंकि यहाँ हम अपने पेरेंट्स को हासिल करते हुए देख रहे हैं।
hmm, hmm, हम्म, हम्म,
And it's a difficult city to survive in also. Plus अगर आप इस शहर में रह रहे हो, आप हमेशा आप हमेशा ग्रोथ के बारे में सोच सोच रहे होते हो।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो कभी कोई कोई पेरेंट्स अपने, नॉट कोई कोई पेरेंट्स, I feel कि जितने भी मुंबई के पेरेंट्स हैं ऑटोमेटिकली अपने फैमिली को उतनी एनर्जी नहीं दे पाते जितने बनारस की फैमिलीज अपने फैमिली को एनर्जी दे पाते।
हाँ। बट रणवीर मेरे को लगता है कि उसको हमें कंपेयर करने की ज़रूरत ही नहीं है। जब हम बोलते हैं कि वो डिफिकल्ट है और ये ईजी है, या ये ईजी है और वो डिफिकल्ट है, हम लोग कंपेयर कर रहे हैं। थिंग्स आर एज इज, वो बस है। क्योंकि अगर तू कंपेयर करना शुरू करेगा तो तू उसके चाइल्डहुड के साथ साथ उनके, उसके पेरेंट्स के एम्बिशंस को भी कंपेयर करना। हो सकता है उसके पेरेंट्स का एम्बिशन वो जो तेरे पेरेंट्स की रियलिटी है, तो मतलब how can you discard that?
हम्म, हम्म,
Things are just as they are.
hmm, हम्म।
मतलब हम लोग हमेशा हर चीज़ को कितना ज्ञान दे रहा हूँ मैं कसम से, लेकिन एक्चुअली यही है, मतलब चीज़ें बस ऐसी हैं, हम हमेशा कंपेयर, बचपन से हम यही तो कर रहे हैं साला, कंपेयर कंपेयर कंपेयर।
<laughs> हम्म,
एग्जाम में नंबर आए तो कंपेयर, गाड़ी ली तो कंपेयर, घर लिया तो कंपेयर, घर का स्पेस कंपेयर, एरिया कंपेयर, हर चीज़ वो कंपैरिजन है। Difficult easy, easy difficult, ambition, ये सब कुछ आप नहीं लपेट सकते हो लाइफ में।
हम्म,
एक बड़ी अच्छी कहावत है, वो कहावत मुझे पूरी याद नहीं है, बट उसका क्रक्स ये है कि, अ, मिल जाए तो माटी है, ना मिले तो सोना है। जो तेरे पास नहीं है ना, तेरे को वो सोना दिख रहा है, और जो तेरे पास है तेरे लिए वो माटी है।
हम्म।
हाँ, ठीक है, ये तो है ना, अब नेक्स्ट क्या है ब्रो, अभी एस्पिरेंट्स हो गया ना, ठीक है ठीक है, एस्पिरेंट्स हो गया, अभी नेक्स्ट क्या है ब्रो, फिल्म करेंगे, फिल्म करेंगे।
<laughs> हम्म,
तो हर बार का है यार वो, इस र-, इस रट से ही तो निकलना है।
हम्म,
एंड व्हेन वी कंपेयर वो बचपन और वो, जो, जो अपॉर्चुनिटी बाहर के लड़कों के लिए यहाँ पर है, वो वहाँ पर नहीं है, और उसी वजह से वो यहाँ पर हैं।
हम्म। ये जो थॉट आपने कही ना अभी, ये एक बहुत पहाड़ी पहाड़ी थॉट है आई फील। जितने भी पहाड़ी मिले मुझे, you guys are very settled.
हो सकता है, हो सकता है। पहाड़ों के लिए एक बड़ी कमाल की चीज़ कही जाती है, मैंने बहुत जगहों पर बोला है, लेकिन वो हर बार बोलते हुए मुझे नया लगता है कि पहाड़ों में रोड्स जो होती हैं वो टेढ़ी मेढ़ी होती हैं, लेकिन लोग सीधे होते हैं। शहरों में रोड सीधी होती हैं, लेकिन लोग टेढ़े मेढ़े होते हैं। तो सीधे होने से ना बड़ी चीज़ें लाइफ में सॉर्ट हो जाती है, क्योंकि आप जो तो एनर्जीज़ की बात करता है ना, वो आप एक ही जगह लगा रहे होते हो। मतलब ऑब्वियसली उसमें थोड़े थोड़े फाइट होती है कि आप हमेशा हर किसी को ट्रस्ट करते हो, हर किसी से दिल की बात कर रहे होते हो। कई लोग आपको सही तरीके से, अम, लेते नहीं है, पर डजेंट मैटर, आप चार बार दिल तोड़वा के भी पांचवी बार फिर से उसी प्यार के साथ आप, but that's how you are आप हो वैसे, मतलब तू जैसा है तू वैसा ही रहेगा ना।
Correct. हम्म।
मतलब तेरे को चार एक्सपीरियंसेस शायद अ, कुछ नया दे दें बट बदलेंगे नहीं।
हम्म। आई फील कि there is a negative trait of me. मैं ये podcast अपने बारे में बना रहा हूँ अभी as usual.
हम्म। हाँ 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 हाँ।
I have a inherent trait of arrogance. ये पता नहीं पंजाबी खून है या क्या है, I don't know, but there is a trait of arrogance and
hmm. but मतलब पंजाबी तो मुझे लगता है पंजाबियों के बारे में एक बड़ी अच्छा हम लोग डिस्कशन कर रहे थे कि पंजाबी जो होते हैं, किसी ने कहा बड़े शो ऑफ होते हैं जी। मैंने कहा शो ऑफ तो नहीं पता बट दिल वाले होते हैं।
होते हम्म।
पंजाब में तू जा भाई, तेरे को जो लस्सी का ग्लास मिलता है इतना बड़ा मिलता है, जो पराठे मिलते हैं ऐसे मिलते हैं और उसमें इतना मक्खन डाल के देते हैं वो।
हम्म। हम्म।
इट इज देने का जो जो वो है ना फील, तो देने की जो फील है वो, हाँ खिलाने का मतलब तो सोच रहा है बेसिक चीज़ क्या है, हमें क्या बोलते हैं हम लोग, क्यों कर रहे हैं जी, जो जो कर रहे हैं जी हमसे रोटी के लिए कर रहे हैं जी, पेट भरा होना, हम सब यही बोलते हैं ना लाइफ में।
हाँ, करेक्ट। देने का, खिलाने का। हम्म। हम्म।
वो जो पेट अपना भरने के बाद दूसरे का पेट भरने वाली जो फील है ना पंजाबियों की, ओह कमाल है यार वो।
हम्म। हम्म। <laughs>
तो एरोगेंस तो बड़ी पर्सनल ट्रेट है और हो सकता है तूने लाइफ में कुछ अचीव किया हो जिसकी वजह से एरोगेंस हो, विच इज ऑल्सो फाइन, जब तक कि जब तक कि वो किसी को financially, mentally, physically, emotionally harm नहीं कर रहा है, तब तक Everything is fine.
I feel I hmm. Harm hmm, correct. Hmm. I feel I feel कि एक पंजाबी किसी दूसरे इंसान को कभी हार्म नहीं करेगा सामने से, but the arrogance comes from a place of चढ़ाविंग देमसेल्व्स।
हो सकता है, हो सकता है।
हम्म।
और मेरे को एक और चीज़ बड़ी स्ट्रांग लगती है कि अम, हम लोग कॉन्स्टेंटली अपने आप को बदलने की कोशिश कर रहे हैं बचपन से लेकर अब तक। People will come and tell you कि रणवीर तू जब podcast करता है ना, लाल टी शर्ट मत पहना कर यार, बड़ी घटिया लगती है भाई, ब्लैक टी शर्ट पहना करना यार तू, हैं।
<laughs>
और जब तू बात करता है ना, पॉजेस लिया कर थोड़े, इंटेलिजेंट लगेगा।
हम्म। हम्म।
Everyone will have point of views, everyone will tell you what to do, how to do, क्या पहनना है, क्या करना है, कैसे चीज़ें देखनी है, समझनी है, क्या बोलना है।
हम्म।
और हमारी पचास परसेंट से ज़्यादा लाइफ ना भाई सिर्फ दूसरों की आंखों में अपने आप को करेक्ट करने में ही निकल जाती है।
करेक्ट। हम्म।
हम तो जानते ही नहीं है कि हम क्या हैं, हमारी बात करने का तरीका क्या है।
हम्म।
जैसे मेरे को अभी कई लोगों ने बोलना शुरू किया, अभी अभी देख, अभी एस्पिरेंट्स आ गए, अभी you are a nuanced actor, you are seen in a certain space, lot of responsibilities guys.
<laughs>
अभी तो क्या बोलता है, हाँ मीडिया में क्या बोलता है बहुत जरूरी है। अभी अभी तक सब चल रहा था तो, पर अभी कैसे सब चेंज हो सकता है?
हम्म।
एक प्रोजेक्ट मुझे एज अ पर्सन कैसे चेंज कर सकता है?
हम्म।
It can not. I need to accept myself the way I am with my flaws. Every damn time I am told अरे बॉडी बना ले, अबे नहीं बनती यार बॉडी, मैं क्या करूं पता नहीं, मैं तो परफेक्ट हूँ, <laughs> मैं तो सबसे अच्छी हूँ।
आपके क्या फ्लॉज है वैसे? आपको क्या लगता है? हाँ, हाँ।
<laughs> इम्पल्सिव हूँ, बहुत इम्पल्सिव हूँ। तो अगर मेरे को तेरे से प्यार है तो मेरे को तेरे से रणवीर इतना प्यार होगा कि तू मुझसे जो मांगेगा मैं दे दूंगा।
हम्म।
बट अगर तू मुझे पसंद नहीं है एक्सपीरियंसेस की वजह से ऑफकोर्स, तो मेरे चेहरे पर वो दिखना शुरू हो जाएगा, मैं तेरे से खुशी से बात ही नहीं कर पाऊंगा।
हम्म।
वो मुझे लगता है कि एक, और वो बहुत ही प्रैक्टिकल ज़िंदगी में वो बदलने वाली चीज़ है, क्योंकि कई बार कुछ चीज़ें आपको पसंद नहीं होती लेकिन आपको वो प्रिटेंस के साथ कर देना पड़ता है प्रोफेशनल गोल्स के लिए और प्रोफेशनल फील्ड में, स्पेस में।
हम्म। हम्म।
बट मेरे साथ वो बड़ी मेजर फाइट है, इम्पल्सिव हूँ, तेरे कोई भी चीज़ अच्छी लगी तो मैं तेरे को अप्रिशिएट करूंगा, लेकिन अगर खराब लगी तो वो भी बोल दूंगा, जो मेरे को थोड़ा कंट्रोल करना चाहिए।
हम्म।
वो एक, एक मेजर ट्रेट है। और वरना खूबसूरत हूँ, करियर में बहुत अच्छी जगह हूँ, फाड़ रहा हूँ, बॉडी देखो आप, बिल्कुल रॉकिंग है, ग्लो है स्किन पे, बाकी तो सब कुछ परफेक्ट है।
<laughs>
<laughs> नहीं, बाकी उसके अलावा भी बहुत सारे फ्लॉज हैं, बट ये मेरे को ऐसा लगता है इस पर काम करना चाहिए।
हम्म। बॉम्बे के लोग आपको कैसे लगते हैं ऑन एन एवरेज?
देख, मुझे एक बड़ी स्ट्रॉन्ग सी चीज़ लगती है, कोई भी शहर, हम लोग लाइफ में क्या अचीव करना चाह रहे हैं, हम लोग, हमें लाइफ में सबसे अच्छे लोग कौन लगते हैं? जो साले जज ना करें यार। मैं कुछ भी पहन के आऊँ ना, मेरे को जज मत करो यार, ठीक है। मैं ब्लैक कॉफ़ी पी रहा हूँ तो भी जज मत करो। ये वो शहर है यार जो जज नहीं करता है, जहाँ पर एक सीईओ और एक पियन एक ही ट्रेन में अड़ोस पड़ोस में खड़े होकर जाते हैं और ऑफिस में जाके अपना काम करते हैं, लेकिन वो जज नहीं करते हैं।
हम्म।
ये किसी भी शहर की इतनी प्यारी ट्रेट है जो किसी शहर को इंसान, शहर तो छोड़ो, इंसान को मिल जाए तो वो भगवान बन जाएगा यार।
हम्म।
जहां पर एक लड़की क्या पहनकर निकल रही है आप उस बेसिस पर उसको जज नहीं कर रहे हो, जहां पर एक लड़का कैसा दिख रहा है आप उसको देखकर जज नहीं कर रहे हो, जहां कोई कहाँ रहता है उसको देखकर आप जज नहीं कर रहे हो। ये बड़ी प्यारी ट्रेट है यार। मतलब आप कौन सी गाड़ी चला रहे हो उससे फर्क नहीं पड़ता है आपको। मैं एज you are, तू जैसा है मैं उसके बेसिस पर फिर एक्सपीरियंसेस पर जज करूंगा, बट कॉस्मेटिक बेसिस पर जज नहीं करूंगा।
हम्म।
ये सबसे प्यारी चीज़ है इस शहर की। और क्योंकि मैं तेरे को बताता हूँ, फौजी का बेटा हूँ यार, मैं अलग-अलग जगहों पर रहा हूँ और बहुत बड़ा पार्ट दिल्ली में मैंने अपनी ज़िंदगी का बिताया है।
हम्म।
तो मैं जैसा हूँ, मैं हमेशा से इतना ही पतला रहा हूँ और लंबे और लंबे बाल थे। मैं तेरे को पिक्चर भेजूंगा अपनी, इतने लंबे बाल।
हम्म।
मैं ऐसी बस का वेट कर रहा था, अ, साउथ दिल्ली में, साउथ एक्स के पास में, क्योंकि कुछ कॉलेज स्टूडेंट कहाँ पैसा वैसा, और दो लड़के बाइक से निकला और बोलते ए तबलची।
<laughs>
लाइक तबलची मैं, ओ गॉड, मैं पतला हूँ और बड़े वाले तो तबलची, अब देख मैं बॉडी बना के रहूंगा। कुछ नहीं हुआ, आज तक नहीं बनी है बॉडी।
हम्म।
क्योंकि वो जब आप कोशिश करते हो किसी और को प्लीज करने की, जब वो इंटरनली कुछ आएगा तो हो जाएगा, बट आप जब एक्सटेंसिव, uh, एक्सटर्नल फोर्सेस को और एक्सटर्नल पॉइंट ऑफ व्यूज को सेटिस्फाई करने की कोशिश करोगे तो घंटा कुछ नहीं होगा लाइफ में, क्योंकि वो बाय डिफॉल्ट नहीं आ रहा है, अंदर से नहीं आ रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये शहर वो है यार जो बड़ा ही नॉन जजमेंटल शहर है, और ये तो ट्रेट ऐसी है जो इंसानों के अंदर होनी चाहिए।
हम्म।
आप किसी शहर के अंदर ये ट्रेट है तो सोचो कितना खूबसूरत शहर होगा यार।
हम्म। इस शहर की मैं एक और बहुत ही अलग बात कह देता हूँ आपसे, यहाँ बहुत ज़्यादा कैपिटलिस्ट है और बहुत ज़्यादा कॉर्पोरेट एम्बिशन वाले लोग हैं।
हाँ। राइट।
यूपीएससी एस्पिरेंट्स बहुत ज़्यादा कम है।
हाँ।
क्यों?
हिस्टोरिकली देखें या फिर एस्पिरेशन, मुझे लगता है कि देख बिजनेस, धंधा, ये इवॉल्व्ड चीज़ें हैं।
जो भी, जो भी आपको
तेरे पास कुछ कैपिटल होना चाहिए बिजनेस करने के लिए तेरे पास, और ये हो सकता है बड़ा ही रॉ थॉट हो मेरा, मुझे भी नहीं पता है, मैं सिर्फ अपने जो लिमिटेड एक्सपीरियंस है उसके बेसिस पर बोल रहा हूँ। तो जो भी तू धंधा hmm.
आई फील पर आपका capital doesn't always have to be monetary, मतलब आप नॉलेज कैपिटल हो सकता है, स्किल्स।
या, या, मतलब जो भी, जो भी, जो भी, जो भी, जो भी, जो भी, लेकिन जब तेरे पास कुछ नहीं है तब तू क्या बेट खेलेगा?
हम्म।
तू सेफ बेट खेलेगा, तू वो बेट खेलेगा जहां पर कि श्योर शॉट तेरे को रिटर्न्स मिले। श्योर शॉट रिटर्न्स कहाँ मिलते हैं? नौकरी में मिलते हैं, ठीक है। अ, जब तो यूपी बिहार की बात करता है, इन टर्म्स ऑफ देश, हमेशा कहा जाता है कि इकोनॉमिकली वीकर जगहें हैं और एस्पिरेशंस तो हर जगह हैं यार, और बहुत ज़्यादा दिमाग वाले लोग हैं। तो जब बहुत ज़्यादा दिमाग वाले लोग हैं, पढ़ाई लिखी लिखाई में इंटरेस्ट है, तो कहाँ जाएंगे? ब्यूरोक्रेट्स बनना चाहेंगे वो लोग, वो लोग कंपेरेटिव एग्जाम्स क्रैक करना चाहेंगे। और वो तू देखता है वहाँ पर, जैसे फौ-, तू फौज में देखे बहुत पहाड़ी हैं। क्यों है पहाड़ी फौज में? पहाड़ियों की फील है वो, मतलब you know कि थोड़े वॉरियर टाइप टाइप के होते हैं, मतलब है टफ लोग हैं, फिजिकली टफ हैं, और क्योंकि एक दो जनरेशन जा चुकी है तो एम्बिशन भी है कि यार ऐसा कुछ करना है, तो तेरे को वो दिखता है वहाँ पर।
Tough, physically tough,
मुझे बहुत स्ट्रांग लगता है कि यूपी और बिहार में इंटेलेक्चुअली बड़े साउंड लोग हैं।
क्लैरिटी होती है उनके थिंकिंग में।
शायद ऑप्शन भी नहीं है बहुत ज़्यादा, क्लैरिटी के साथ साथ वो दूसरा फैक्टर वो भी है कि बहुत ज़्यादा ऑप्शंस भी नहीं है।
पर आपको आपको लगता है रिमोट वर्क की वजह से कि लोग घर पे बैठ के काम कर रहे हैं?
हम्म
मतलब हमारे जितने भी स्टार्टअप्स हैं, we are hiring from interiors, तो कोविड की वजह से ये चीज़ अभी चेंज हो जाएगी फॉर एवर।
हम्म हम्म पता नहीं।
मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा एज अ स्टार्टअप पर्सन, हर एक इंडियन स्टार्टअप को इंटीरियर्स को थोड़ा सा स्कैन करना चाहिए for the sake of good recruitment, good team building.
हम्म हाँ हाँ हाँ, क्योंकि हम लोग सब फॉर्मूलाज में अटके हुए हैं ना, क्योंकि हमारे फॉर्मूलाज ने हमको बताया कि दिल्ली और मुंबई के लड़के ज़्यादा इवॉल्व और वो होते हैं।
बहुत टैलेंट पड़ा हुआ है वहाँ, बट लोग सर्च ही नहीं करते, which is not true, which is not
exactly मैं बोल रहा हूँ, लेकिन ये फॉर्मूलाज हैं जो लोगों ने क्रैक कर लिया और उसको अब रिविजिट करना नहीं चाह रहे हैं लोग। तो अब धीरे धीरे जैसे फॉर्मूलाज टूट रहे हैं, जब बाहर के लड़के आ रहे हैं और बिल्कुल फाड़ दे रहे हैं, तो समझ में आ रहा है ओ ये भी तो टैलेंट था, ये तो हमने कभी देखा ही नहीं। और uh, मुझे नहीं पता कि कब तक चलेगा और क्या सिर्फ uh, ये लॉकडाउन और वर्क फ्रॉम होम की वजह से कुछ चेंज होगा, लेकिन
जैसे ग्लोबलाइजेशन होती है वैसे नेशनलाइजेशन भी होती है।
हम्म हम्म
अब ग्लोबलाइजेशन क्या होती है कि इंडिया का बंदा और नाइजीरिया का बंदा अभी सिमिलरली सोचेगा क्योंकि उनका कल्चर अभी सेम हो चुका है, सब लोग यूएफसी देखते हैं, सब लोग फुटबॉल देखते हैं।
राइट हम्म हम्म हाँ हाँ
सिमिलरली I feel कि ऑन अ नेशनल स्केल अब सब सब लोग एस्पिरेंट्स देख रहे हैं, मतलब बॉम्बे का लड़का और यूपी का लड़का भी सेम एस्पिरेंट्स देख रहे हैं, सेम स्क्रिप्ट सुन रहे हैं, सेम Instagram देख रहे हैं, सेम BeerBiceps देख रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
I feel कि दस साल में हमारी नेशनलाइजेशन हो जाएगी, नेशनल यूनिफिकेशन हो जाएगी mentally. That's just माई
और हो सकता है क्यों, और उसका सबसे बड़ा रीज़न है जो हमारे हाथ में तुनतुना है ना, मोबाइल फ़ोन, वो क्योंकि अब तक जब तेरे को एक्टिंग करने के लिए आना होता था तो तेरे को एक ऑडिशन देना पड़ता था जो सिर्फ मुंबई में हो रहे होते थे, you know. अब अगर उसको BeerBiceps क्रिएट करना है, उसे कहीं नहीं जाना है, उसे बस घर पे ये तुनतुना जो है ना उसको सही से यूटिलाइज करना है।
पर पर एक चीज़ है जो I feel कि मुंबई और दिल्ली के लड़कों के और लड़कियों के दिलों में है, और वो चीज़ होती है गट्स।
हाँ। हम्म हम्म
यहाँ रिस्क टेकिंग एबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है विथ और विदाउट मॉनेटरी बैकिंग। ये मैंने even on the lower levels of Mumbai देखा है।
पता नहीं, मुझे लगता है ये हर जगह है।
क्या?
अगर रिस्क टेकिंग यार, अगर कोई, अगर तू देख आउटसाइडर अगर सब कुछ छोड़कर यहाँ पर आया हुआ है अपना करियर बनाने के लिए, उससे बड़ा रिस्क तो कोई नहीं ले रहा।
हम्म।
अगर मुंबई और दिल्ली के लड़के लड़कियां अपने घर में बैठकर ये बोलते हैं कि यार हम तो सबसे बड़ा रिस्क ले रहे हैं क्योंकि हम ना वो कर रहे हैं जो पापा मम्मी ने नहीं किया अपने पापा मम्मी के घर के अंदर बैठकर, तो आप तो रिस्क कुछ भी नहीं ले रहे हो। अगर उत्तराखंड का एक लड़का या बिहार या यूपी का एक लड़का जो सब कुछ छोड़कर आपके शहर में आया है अपना नाम बनाने के लिए, ना उसके पास घर है, ना उसके पास पैसा है, ना उसके पास कोई बैकिंग है, प्लान बी है, और वो यहाँ पर, तो उससे बड़ा रिस्क तो आप कहीं नहीं ले रहे हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
हो सकता है आप, आपका मेंटल सेटअप आपको ये बता रहा हो, आपके फॉर्मूलाज आपको बता रहे हो कि आप सबसे बड़ा रिस्क टेकर हो, बट सर सॉरी, आपसे बहुत बड़ा रिस्क वो इंसान ले रहा है जो अपनी फैमिली को छोड़कर यहाँ पर है।
पर बड़े हम्म। हम्म।
सबसे बड़ी स्ट्रेंथ क्या होती है किसी की भी? फैमिली होती है ना यार।
हम्म।
तूने सबसे बड़ी स्ट्रेंथ ही छोड़ दी तो उससे बड़ा रिस्क टेकर कौन है?
हम्म। नहीं, आई एग्री, आई ऑल्सो, पर अगेन आई फील कि मैं एवरेज मेंटालिटी की बातें कर रहा हूँ।
बट एवरेज मेंटालिटी रणवीर, तू शायद अपने एक्सपीरियंस से बोल रहा है, शायद तू यूपी बिहार के पचास लड़कों को जानता हो।
मैं पूछ रहा हूँ आपसे।
आ, मैं तो बता ही रहा हूँ तुझे, मुझे लगता है कि वो लोग और ऐसे हज़ारों हज़ार लोग हैं एक जनरेशन पर, शायद मेरे पापा वो थे या मेरे दादाजी वो थे जो उत्तराखंड को छोड़ के दिल्ली आए अपना करियर बनाने के लिए, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स में काम करना शुरू किया या मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में काम करना शुरू किया।
ओके। हम्म।
उन लोगों से ज़्यादा मतलब रिस्क टेकिंग किसकी है यार?
रिस्क टेकिंग नहीं हो। हम्म।
कोई नहीं, मतलब उनके पास कुछ भी नहीं था। आई एम श्योर तेरे, जब तू पंजाब से है तो तेरे दादाजी या तेरे परदादाजी जो भी यहाँ पर आए होंगे उनसे पूछ एक बार, उनसे ज़्यादा हम लोग घंटा रिस्क टेकिंग कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं हम लोग भाई।
हम्म। हम्म।
मतलब तू अपनी सब कुछ छोड़कर जब तेरे पास कुछ नहीं है तब तू क्या करता है, that makes you a hero.
हम्म।
जब आपके पास सब कुछ है और आप कुछ कर रहे हो तो मतलब वो उसमें क्या बड़ी बात है भाई। वो तो जो पूरा नेपोटिज्म डिबेट है वो उसी के ऊपर तो है कि एक बाहर का लड़का जो यहाँ पर आता है और फाड़ देता है, और एक बंदा जिसके पास सब कुछ है, सारा सेटअप तैयार है और उसमें कर रहा है, तो फिर who is the real hero, you decide.
नहीं, करेक्ट। हम्म। हम्म। hmm. Hmm, correct. नहीं, आई कंप्लीटली हियर यू यार। शायद मैं खुद के पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूँ।
सबका वैसा ही है और सबका और सबका वैसे, मतलब मैं भी अपने एक्सपीरियंस से ही सही बोल रहा हूँ।
हम्म।
और जब कोई स्टार किड भी अपने एक्सपीरियंस से बोलता है कि ओ it was a very tough thing, उस वो बिल्कुल गलत, गलत नहीं बोल रहा है। एक्चुअली उसके लिए स्ट्रगल था, उसका अपना स्ट्रगल था।
हम्म।
क्योंकि मैंने वो स्ट्रगल नहीं देखा तो मुझे लग रहा है कि मेरा स्ट्रगल बड़ा है, और हो सकता है ब्रॉडर पिक्चर में मेरा स्ट्रगल बड़ा हो, लेकिन उसका भी अपना स्ट्रगल है।
हम्म।
बट उस बेचारे ने वही स्ट्रगल देखा है, उसने शायद बीएमडब्ल्यू में बैठ के स्ट्रगल देखा है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
That doesn't make my struggle bigger और हिज और her struggle smaller.
Hmm.
It is just कि हम लोग क्या एक्सपीरियंस करते हैं, सब कुछ हमें क्या बना रही है लाइफ, ये एक्सपीरियंस मुझे कुछ देके जा रहा है।
हम्म। हम्म।
वो जो तूने पांच पॉइंटर्स बताए थे वो मैं शायद लेकर जा रहा हूँ, या कॉफी मग को ऐसे कैसे उठाया जाए ये मैं सीख के जा रहा हूँ।
<laughs> हम्म। <laughs>
तो हम सब एक्सपीरियंस तो हम लोग क्या हैं, कहानियां ही तो हैं तू और मैं।
हम्म, हम्म। आई फील कि क्योंकि मैंने इंजीनियरिंग की है, मैं पूरी दुनिया को स्ट्रक्चर के तरीके से देखता हूँ, मैथमेटिकल फॉर्मूला, एवरेजिंग की तरीके से देखता हूँ।
बिल्कुल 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 हो सकता है।
दैट्स व्हाई जब मैं अमेरिकन्स को podcast पर लाता हूँ, आई फील कि उनकी मेंटालिटी बहुत ज़्यादा अलग होती है on an average as compare to on an average Indian mentality.
हाँ। हाँ, Right
और इस एवरेज इंडियन मेंटालिटी की थोड़ा आई फील कि there is a lack of risk as compare to American या यूरोपियन, और वो भी सेम रीजन होगा।
राइट राइट। बट तूने बहुत कमाल की चीज कही कि वो दोनों के दोनों डिफरेंट है, थैंकफुली, वरना ज्यादातर लोग बोलते हैं कि they are better.
Hmm,
They are not better, it's just that they are different because of their socio-economic background and the way they come, the where they come from, what they've experienced.
hmm. और अगर आप ओवरऑल लाइफ के नज़रिए से देखोगे तो वहाँ हैप्पीनेस लेवल्स कम होते हैं, यहाँ खुशी ज़्यादा होती है। शायद वहाँ फाइनेंशियल गेन ज़्यादा होंगे, बट मेंटल हेल्थ इश्यूज भी ज़्यादा है वहाँ।
वही वही यार, हम लोग सब वही, हम वही है ना, हम लोग कंपैरिजन मिल जाए तो माटी है, ना मिले तो सोना है।
हम्म, हम्म,
<laughs> जो नहीं है उसी के पीछे भाग रहे हैं भाई पूरी लाइफ, और वो चलता रहेगा।
हम्म।
मतलब ये ज्ञान देने के बाद भी हम बाहर जाके हसल ही कर रहे होंगे।
तो आपने खुद की लाइफ में वो मोल्ड कैसे ब्रेक किया? क्योंकि ये हर एंड एंड पता है ये ना हमारे इंपीरियलिज्म, ब्रिटिश राज, उस चीज़ की वजह से ये कंपैरिजन मेंटालिटी ज़्यादा हो चुकी है यहाँ, क्योंकि हमारे एजुकेशन सिस्टम में वो कंपैरिजन मेंटालिटी, इसको इसे सोशल इंजीनियरिंग बुलाया जाता है।
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ, हो सकता है। राइट, राइट। राइट, राइट, हाँ, हाँ।
एक हिस्टोरियन आए थे podcast में, बेस्ट आपको चेकआउट करना चाहिए, अभिजीत चावड़ा, उनके साथ जित <laughs> नहीं, अ, पर वो भी एक लाइफ के ऑब्जर्वर थे आपकी तरह।
अच्छा, हाँ। ओके, वो थपलियाल नहीं थे ना? <laughs> ओके, पता नहीं, मैं तू मेरे को बोल रहा है मैंने मोल्ड तोड़ा है, मैंने मोल्ड तोड़ा नहीं है, मेरे को बस ये पता है कि मोल्ड है।
तो
I think at times you don't need to do much.
hmm, आप कभी भी खुद को किसी और से कंपेयर नहीं करते थे?
अभी भी करता हूँ, वही तो बोल रहा हूँ मैं।
ओके।
मैं बोल रहा हूँ मुझे बस पता है कि वो मोल्ड है।
हम्म,
हर बार ज़रूरी नहीं कि आप मोल्ड तोड़ो, कई बार ये भी ज़रूरी है कि आपको मोल्ड का पता हो। हर बार ज़रूरी नहीं कि आप अपनी, अम, आपके अंदर वीकनेस ना हो। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपको पता हो आपकी वीकनेस क्या है। मतलब वो तो फर्स्ट स्टेप है, कुछ गलत या सही है वो पता होना ज़रूरी है।
हम्म,
घर में ये पता होना ज़रूरी है कि वो स-, जो स्विच बोर्ड है वो काम नहीं कर रहा है, तब आप उसको सही करोगे।
हम्म।
आप घंटा पता ही नहीं है कि स्विच बोर्ड कौन सा ख़राब है तो आप क्या करोगे। तो मुझे लगता है वो एक, अ, अ, अवेयरनेस है जिसकी वजह से पता है कि ये चीज़ें ऐसे ऐसे चलती हैं और ऐसा ऐसा होना चाहिए। सही गलत तो फिर अब बहुत लंबी चीज़ है।
आयावास्का पता है आपको क्या होता है?
हाँ?
आयावास्का नहीं पता?
नहीं ना, आवाज़ पता है घर।
अ, <laughs> आयावास्का जैसे हमारे यहाँ पूजा होती है और आयुर्वेदिक सेरेमनीज होती है, हीलिंग होती है, जैसे आयुर्वेदिक क्लेंजिंग होती है कि आप घी पी लेते हो या जो।
<laughs> हम्म। हीलिंग होती है। हाँ, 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 हाँ। राइट, राइट, हाँ।
तो अमेज़न के कल्चर में उस कल्चर को शामनिक कल्चर कहा जाता है।
ओके,
वहाँ का एक रिचुअल है आयावास्का, अभी बहुत मतलब फेमस हो रहा है आयावास्का।
ओके, ओके,
लोगों को लगता है कि ड्रग है, ड्रग बिल्कुल नहीं है, वहाँ की एक तरह की पूजा होती है।
ओके, ओके।
तो मेरे साथ एक आयावास्का रिचुअल हुआ था at the age of 22, I didn't go out looking for it.
हम्म,
एक podcast भी बना है इसके बारे में, और वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा लाइफ चेंजिंग था।
हम्म, हाँ,
उसका बायोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ये है, न्यूरो, न्यूरोलॉजिस्ट रिसर्च कर रहे हैं आयावास्का पर, uh, और उन्हें पता चला कि आयावास्का में कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स हैं जिनमें आपके न्यूरोलॉजिकल पैटर्न्स को चेंज करने की ताकत होती है।
ओके, ओह! ओके। हम्म।
तो अगर आप लाइफ लॉन्ग एक तरीके से सोच रहे हो जो आपके लिए डेट्रीमेंटल है, जो आपको हार्म कर रहा है, तो आयावास्का की सेरेमनी के बाद ऐसे भी चांसेस हो सकते हैं कि आपके ब्रेन के अंदर जाकर वो मॉलिक्यूल्स आपके पुराने न्यूरोलॉजिकल पैटर्न्स को तोड़ के नए न्यूरोलॉजिकल पॉजिटिव न्यूरोलॉजिकल पैटर्न्स बना सकता है।
हम्म। अरे वाह! हम्म।
इसलिए न्यूरोलॉजिस्ट रिसर्च करे कि ये चीज़ क्या है। प्लांट मेडिसिन में बहुत सीक्रेट्स छिपी हुई है। ये ड्रग बिल्कुल नहीं, ये प्लांट मेडिसिन है, आयुर्वेद की तरह।
हम्म। हम्म, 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 हम्म।
एंड I feel कि एट एज ट्वेंटी टू मेरे साथ ये हुआ जब मैंने आयावास्का किया।
हाँ।
And I got certain things out of it. सबसे बड़ी गिफ्ट थी सेल्फ बिलीफ, बहुत सेल्फ बिलीफ आ गई सडनली, और बिल्कुल भी सेल्फ बिलीफ नहीं थी उस, उसके पहले।
हम्म, हम्म। हम्म। हाँ।
It went from zero to hundred, not even zero to fifty.
हाँ। हाँ।
उसकी एक और गिफ्ट जब मैं ऐसे थोड़ा रिवाइंड करके देखता हूँ है कि I became very open to spirituality, meditation.
हम्म। हम्म।
मतलब कॉलेज में मैं मेडिटेशन की लेता था, मेडिटेटर्स की लेता कि क्या मेडिटेशन कर रहे हैं।
हाँ, अबे क्या कर रहे हो बे आँख बंद करके। हाँ, हाँ।
हाँ वही। और आजकल मेडिटेशन के बारे में वीडियोस बना रहे हैं।
किसी ने बड़ी अच्छी चीज़ मेडिटेशन के ऊपर कही थी, अ, शरद भट्टा त्रिपाठ हैं, जब इंडियन रेडियो की तुम बात करते हो, मतलब one of the best radio guy in the country. उनसे मैं वैसे ही डिस्कस कर रहा था, मैंने कहा, और वो he is too much into spirituality and meditation. मैंने कहा ये है क्या? बोलते हैं, उन्होंने बड़ा कमाल का एग्जाम्पल दिया। तो बोलते हैं फ़ोन होता है अपना, अब फ़ोन को हम बैटरी चार्ज करते हैं, एक है फ़ोन को आपने ऑन है और आप चार्ज कर रहे हो, एक है आपने फ़ोन बंद कर दिया और फिर चार्ज किया।
हम्म।
जल्दी कैसे चार्ज होगा जब फ़ोन बंद है? इट इज़ जस्ट अपने आप को उस टाइम के लिए बंद करना और चार्ज करना, और वो आठ मिनट के अंदर ही आप सेट हो जाते हो।
हम्म। उसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा पर्सपेक्टिव मिल जाता है, आपके दिमाग के लिए एक मिरर मिल जाता है, शीशा मिल जाता है।
हम्म, हम्म, हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट। मैं अभी करने का सोच रहा था मेडिटेशन, मतलब वापस ध्यान करना, बेसिक ध्यान करना, क्योंकि, अ, मतलब कुछ कुछ चीज़ें हो रही थी लाइफ में, स्पेशली पापा के जाने के बाद।
हम्म।
वैसे तो बोलते हैं कि वो लोग कहीं जाते नहीं, वो लोग यहीं रहते हैं, पर, अ, उसके बाद से काफ़ी हिला मतलब चीज़ें ना लाइफ में।
हम्म।
तो मेरे को वो लग रहा था कि अभी थोड़ा सा अपने आप को साधना ज़रूरी है, बहुत ही इंटरनली मामला हिल जाता है।
um,
तो उसके लिए मैं सोच रहा था कि करूँगा, अभी अभी तक करा नहीं है तो सोच ही रहा हूँ अभी भी, बट हाँ वो करना है, वो करना है, और वो एक चीज़ है
हम्म। हम्म। आई फील जो भी आपके खुद के दिमाग के वीकनेसेस होते हैं, मेडिटेशन की वजह से वो वीकनेसेस कम हो जाते हैं। पहले तो आपको पता चलता है कि हाँ मेरे ये वीकनेसेस हैं और, और फिर आप उस पर काम कर सकते हम्म।
वही बस बस काम करना शुरू करते हो, राइट। तो मैं वही बोल रहा हूँ कि लाइफ में अवेयर हो जाओ, ये पता रहे कि अब हाँ, कहाँ कहाँ रायते फैलाए हुए हैं हमने।
पता है ये भी इसके, इसके पीछे एक बायोलॉजिकल पर्सपेक्टिव रहता है कि आपके जितने भी नेगेटिव इमोशंस होते हैं, what are negative emotions?
<laughs> हाँ। हाँ।
Jealousy की कंपैरिजन मेंटालिटी, फियर कि फक क्या होगा लाइफ में, ग्रीड, ग्रीड की लाइक नहीं मुझे और भी चाहिए, पैसा चाहिए, ये वो, एनवी फिर से कि you know अरे उनके पास ये क्यों है, मेरे पास क्यों नहीं है, और जितने भी एंगर कि नहीं क्यों बोला मेरे से, ईगो, वो सारे मोस्टली उनका एक हिस्सा स्टोर्ड होता है आपके दिमाग के एक अमिगडला में, मतलब आप हाँ हाँ
राइट। हाँ, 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 वो सबसे खतरनाक है भाई। हाँ, हाँ, हाँ। राइट, राइट। हाँ, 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 हाँ। हम्म। हाँ, राइट। हम्म, एमिगडाला पता है मुझे, मैं नेट जियो के लिए वॉइस ओवर करता था, तो एमिगडाला सबसे बड़ा, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारी बॉडी का।
हाँ हाँ, पर वहाँ नेगेटिव इमोशन स्टोर होते हैं।
हाँ, मतलब अच्छा, नेगेटिव भी होते हैं शायद।
हाँ भी होते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ।
और जो आई थिंक अमिगडला का वो पार्ट जिसमें नेगेटिव इमोशन स्टोर होते हैं उसकी साइज कम हो जाती है थ्रू मेडिटेशन।
हाँ।
ये बायोलॉजिकल रिसर्च हुआ है।
ओह! ओ वाह।
तो एक्चुअली uh, आपके दिमाग में एक बायोलॉजिकल प्रोसेस ऑन हो जाता है मेडिटेशन के बाद, and that's why you change. आपको वेपन्स भी दे देता है जो भी आपको चाहिए। अगर आपको अपने रिलेशनशिप को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना, मेडिटेशन आपको <laughs>
हाँ, मुझे लगा मेडिटेशन का AK-47 आ गई है बट मुझे लगता है जो भी तू इन इन नेगेटिव इमोशंस की बात कर रहा है, इसमें भी मेरे को सबसे खतरनाक लगता है फियर।
हम्म
हम लोग कांस्टेंट डर में हैं यार लाइफ में, हम मोमेंट पे तो है ही नहीं।
हम्म हम्म
मतलब फ्यूचर का डर, पास्ट का डर, अ, क्या होगा उसका डर।
आई थिंक प्रतीक गांधी ने इस podcast में एक बात कही थी कि आप लाइफ में जितने भी एक्शंस लेते हो वो या तो फियर से ड्रिवन होते हैं या तो लव से ड्रिवन होते हैं।
हाँ।
It's only two things that drive everything in your life, all actions.
okay. okay, Okay, हो सकता है, मतलब
मतलब आप कोई भी एक्शन स्कैन करो,
हाँ, मेरे को नहीं पता कि मुझे लगता है बहुत सारी चीज़ें पैशन से भी ड्रिवन होती हैं, सिर्फ लव और फियर से नहीं होती। उसमें हो सकता है कि हो सकता है, हो सकता है, मतलब वही है, सुपर सेट और सबसेट किसको बना रहे हो वो डिपेंड करता है।
पैशन is under लव. Hmm हाँ
हो सकता है आपका सुपर सेट पैशन हो जिसका सबसेट लव हो, वो बहुत ही पर्सनल कॉल होगा।
हम्म हम्म
मतलब जो मेरे को लाइफ में अचीव करना है, हो सकता है मेरे को प्यार ना हो पैसे से, बट मुझे अचीव करना है, मेरा पैशन है, वो भी हो सकता है।
हम्म हम्म
बट मुझे लगता है फियर तो मतलब ऐसी चीज़ है वो ड्राइव करता है नहीं करता है मुझे नहीं पता, पर वो डेटरेंट तो बहुत बड़ा है।
हम्म
मतलब तू सोच ना, हर मोमेंट ये podcast हिट होगा या नहीं होगा, इसको लोग देखेंगे या नहीं देखेंगे, ये भी फियर है।
<laughs> हाँ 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 हंड्रेड परसेंट।
<laughs> You know, अगला podcast में और बेटर कोई आएगा या नहीं आएगा, या एसके सबसे बेस्ट है, <laughs> ये भी फियर है।
हम्म
मेरा अगला प्रोजेक्ट चलेगा या नहीं चलेगा, कुछ नहीं हुआ है, बात भी नहीं हुई है, शूट भी शुरू नहीं हुआ है, पर घबराहट पहले से हो गई है।
हम्म हम्म <laughs>
बॉस अप्रेजल देगा या नहीं देगा, ये नौकरी चली गई तो बेस्ट कर रहा है तू अपनी करियर में, तेरे को 30% अप्रेजल मिल रहा है, बट तेरे को डर है नौकरी चली गई तो।
हम्म
वो डर जो है ना वो इतनी गंदी चीज है ना। और डर में क्या है, तेरे को मोमेंट पे कभी रहने ही नहीं देगा डर।
हम्म हम्म
जब तू परफॉर्म कर रहा है स्टेज पर तो तेरे को डर होगा रिएक्शन का, जब तू जाने वाला है तो तेरे को डर होगा तूने प्रेपरेशन ठीक की नहीं की।
हम्म
वो तो सबसे गंदी चीज़ है यार फियर। उसको अगर कोई कंट्रोल करने का तरीका हो ना मेरे को बताना जरूर, मतलब I would love to tame that beast यार, समझ रहा है, वो बड़ा खतरनाक है यार।
हम्म आई फील कि I don't know, वो थोड़ी सी जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन होती है कि, तो आई डेफिनेटली फील कि मेरा I had a fear of the dark. Fear अलग अलग टाइप्स के होते हैं।
हाँ, हाँ,
I didn't really have a fear of anything. शायद फियर ऑफ फेलियर, in life?
हाँ। बहुत वही है, फेलियर ही है, मतलब फेलियर हर एक चीज़ का फेलियर। फेलियर की डार्क में रहेगा, बाहर नहीं निकल पाएगा। You will fail as a person. Fear की गाड़ी में बैठेंगे तो मर जाएंगे, जान चली जाएगी। वो
मेडिटेशन की वजह से आपको यूनिवर्स और भगवान से भी बहुत प्यार होने लगता है, और जब आपका प्यार एक लिमिट तक पहुंच जाता है ना, आपका फियर चले जाता है।
हो सकता
Because they define fear in spirituality as the lack of a feeling of love for God.
है।
मतलब अगर अगर if if you love God, if you love life, if you love the universe, आपके दिल में कभी फियर नहीं होगा।
ओह! नाइस, nice. हाँ।
तो this stayed with me, I have not completely absorbed it, but ये मैंने आपके साथ बस शेयर किया कि हाँ मेरे दिमाग पे सरफेस लेवल पे ये थॉट है।
hmm. मेरे को एक और चीज़ लगती है कि डर का एक बहुत बड़ा रीज़न अटैचमेंट है। अटैचमेंट जब भी किसी चीज़ से है ना तो डर है। जैसे ही तू डिटैच हो जाएगा ना, डर खत्म हो जाएगा, मुझे ऐसा लगता है। मतलब मैं वही अगेन बेसिक लेवल पर ऐसे मैं बोल रहा हूँ कि मुझे जो जो लग रहा है कि जो भी जो भी चीज़ मुझे चाहिए, और मैं बिल्कुल कॉस्मेटिक और बिल्कुल अ, उस उस प्रैक्टिकल पर्सपेक्टिव से देखकर बोल रहा हूँ कि नौकरी, समझ रहा है, नौकरी से अटैचमेंट भी है एक कि पैसे आते हैं, घर चलता है, अ, बच्चों की फीस जाती है, घर का किराया जाता है, तो अटैचमेंट डर लाता है।
नहीं नहीं, I think logic है इस चीज़ का। हम्म,
वो अटैचमेंट किसी भी चीज़ से हो, जिससे प्यार करते हो, वो चली गई तो <laughs> वो अटैचमेंट है जो डर लाता है।
हम्म, हम्म।
तो वो भी एक बहुत बड़ा हो सकता है, और भी बहुत सारे एस्पेक्ट। पर तेरे को सबसे ज़्यादा करियर में किस चीज़ से डर लगता है? करियर में ऐसा लगता है कि ये सब खत्म हो गया तो?
नहीं नहीं, वैसा डर नहीं है।
कभी नहीं।
आई आई मेरा डर क्या है।
हम्म।
अगेन मेरे दिल में बहुत ज़्यादा सेल्फ लव है।
हम्म।
लोग मुझे नार्सिसिस्ट भी बुला सकते हैं, I don't care, I love myself too much.
हाँ। हाँ।
क्योंकि देखो मेरा जॉब क्या है, मैं मोटिवेशनल स्पीकर हूँ, मैं लोगों को <laughs>
मेरे को ऐसा लग रहा है मैं बात कर रहा हूँ। <laughs> बोलते रहो, बोलते रहो, मत रुको। <laughs> राइट।
मैं लोगों को पॉजिटिविटी देता हूँ। अगर आपको लोगों को पॉजिटिविटी देनी है, पहले आपको खुद को पॉजिटिविटी देनी पड़ती है।
राइट। हाँ, हाँ।
Then जब आपका ग्लास फुल है, फिर आप लोगों के ग्लास में पानी डाल सकते हो।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो अगर मेरे दिल में ही प्यार नहीं है, मैं लोगों को प्यार कैसे दूंगा?
सही बात है। हाँ।
तो I have just learn to self love over time, and I feel कि डर मेरा ये है कि मुझे खुद का पोटेंशियल पता है, मुझे पता है कि अगर, and I am passionate about business, क्योंकि वो मेरी नेचुरल गेम है।
हम्म। हाँ। हाँ।
जैसे स्टीव स्मिथ, आपको आप क्रिकेट देखते हो?
हाँ, थोड़ा बहुत।
ओके, तो स्टीव स्मिथ जब उन्होंने डेब्यू किया था ऑस्ट्रेलिया के लिए, वो एक स्पिनर थे, Spinning all spinner allrounder, मतलब लोअर ऑर्डर में बैटिंग करते थे।
हम्म। okay. हम्म। हम्म।
उनका प्यार था बैटिंग। तब तो जब उन्होंने बैटिंग स्टार्ट करी, ही रियलाइज शिट ये मेरी नेचुरल गेम है।
हाँ। हाँ।
तो I feel कि मेरे करियर के स्टार्ट में मुझे लगा हाँ मैं यूट्यूबर हूँ, स्पिनिंग ऑलराउंडर, पर हाँ मैं थोड़ा बिजनेस कर लूँगा।
हाँ। हाँ।
पर जब मैंने बैटिंग स्टार्ट किया, बिजनेस स्टार्ट किया, तो मेरे को पता चला ओ ये मेरी बहुत नेचुरल गेम है।
हाँ। सही, सही, सही।
तो मुझे मेरा बिजनेस का पोटेंशियल पता है कि I am I am building a Reliance, I am not building just a random startup.
Hmm, hmm.
I want to build the next Reliance.
Hi Ambani ji, कैसे हैं आप?
<laughs> नहीं, मैं मैं
अभिलाष थपलियाल, हाय, आप कैसे हैं? <laughs> बोलना मत देखिए हमको आप। <laughs>
I have मतलब Mukesh Ambani, Dhirubhai Ambani are my idols genuinely.
हाँ, बट it's beautiful.
और
तेरे को कितनी क्लैरिटी है यार, तेरी एज में कितने लोगों को इतनी क्लैरिटी होती है? और एक और चीज़ तो ओपन है।
राइट राइट टाइम, क्या बोलते हैं, राइट प्लेस राइट टाइम हो गया मेरे साथ।
हम्म।
मनीष भाई, मनीष पांडे, आ कॉमन फ्रेंड, जिनकी जिनकी वजह से मैं आपसे मिला हूँ।
हाँ, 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 हाँ। राइट। राइट, हाँ।
He is also been my mirror and he is explain things to me.
हाँ।
हर स्टीव स्मिथ को एक कोच की ज़रूरत भी होती है।
Right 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 right. But मैं बोल रहा हूँ कि वो ओपन होना भी आइडियाज़ के लिए, क्योंकि यूजुअली क्या होता है ना, जो भी हम लाइफ में कर रहे हैं ना, दुनिया आपको वही बता देती है। आप ये बहुत कमाल का एक थॉट है कि जो भी आप कर रहे हो वो कर रहे हो, it's an extension of you, it's not you.
hmm. Hmm.
जब मैं रेडियो कर रहा हूँ, मैं रेडियो जॉकिंग कर रहा हूँ, I am not a radio jockey. जब मैं एक्टिंग कर रहा हूँ, मैं एक्टिंग कर रहा हूँ, I am not an actor. मैं you as Ranveer और मी एज अभिलाष और जो भी इस podcast को सुन रहे हैं, देख रहे हैं, वो इंडिविजुअल हैं जो बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं और वो बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बट जैसे ही किसी को सॉफ्टवेयर इंजीनियर का ठप्पा लगा देते हैं या सीए का ठप्पा लगा देते हैं या एक्टर का या डायरेक्टर का या पॉडकास्टर का, हम लोग उसको लिमिट कर रहे हैं कहीं ना कहीं।
हम्म।
That is something you are doing.
हम्म।
और प्रॉब्लम क्या है ना, जो हम कर रहे हैं वो हम बड़ा पर्सनली लेते हैं।
हम्म।
तो जैसे कि जब मैं कंप्यूटर इंजीनियरिंग कर रहा हूँ और आप बोलते हैं कि ये प्रोग्राम जो है खराब है, तो आपको लगता है बंदा बोल रहा है आप खराब हो। अबे नहीं, जब आप एक्टिंग कर रहे हो और कोई आपको बोलता है परफॉर्मेंस यार ये आपने गलत किया, तो वो आपको नहीं बोल रहा है, वो उस परफॉर्मेंस को, वो सिर्फ आपका एक्सटेंशन है।
हम्म।
हम लोग हर एक चीज को बड़ा पर्सनली ले लेते हैं।
हम्म। हम्म।
तो वो एक अगर वो डिटैच, और बड़ा मुश्किल है वो अगेन, वो डिटैच अगर कर लिया उससे अपने आप को, तो फील बन जाएगी लाइफ में।
हम्म। करेक्ट, करेक्ट।
क्योंकि हर काम पर हमें लगता है, चाय अगर आपने बनाई है, बोला चाय जी खराब बनी है, तो लोगों को लगता है भाई तो पर्सनल अटैक हो गया, ये तो ऐसे बोल दिया कि मैं गलत हूँ।
और इस चीज़ का भी सीड कंपैरिजन होता है, जो आप कह रहे हो कि अच्छा मैंने ये बात, ये, ये चीज़ अच्छे से नहीं करी, मतलब कोई और मेरे से और अच्छा कर रहा है, आप, आप मुझे कंपेयर करके
हाँ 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 हो सकता है, हाँ हो सकता है, हो सकता है, हो हाँ हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है। और ये भी क्या भाई, तू कौन, तू क्या बता रहा है मेरे को, तूने क्या किया है, बेटर कर रहा है, आप आप सुपीरियर प्रूफ कर रहे हो ना, तूने क्या किया भाई, वो मेरे को बोल रहा था कि रेडियो में उसने वो खराब लिंक किया, इसे पता है रेडियो क्या होता है।
हम्म, खुद को उससे कंपेयर कर। <laughs> हम्म, हम्म।
तो पहले you discard others कि बॉस ने मेरे को कहा कि दस परसेंट अप्रेजल, अबे उसको पता है, हमें पता है, एक तो हमें सब कुछ पता है लाइफ में ना, <laughs> we know everything, तो वो भी फील बड़ी स्ट्रांग होती है।
<laughs> हम्म, हम्म, hmm, हम्म। जब आपका सेल्फ लव एक डिग्री तक पहुंच जाएगा, आपका कंपैरिजन मेंटालिटी ऑटोमेटिकली उसकी डेथ हो जाती है।
हाँ। हो सकता है।
अ, और I feel कि ये मैंने खुद की लाइफ में देखा।
हाँ।
At this stage I don't naturally compare, but I artificially compare in terms of मैं खुद के लिए गेम्स बनाता हूँ कि if I have to compare myself to another business, to another person, फिर for a purpose, for to set a goal for myself and my team.
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। Right, हाँ, हाँ, मतलब वो रैंडम नहीं है, वो रीजन रीजनिंग के साथ है, there is a logic to it.
हाँ, कि what is this business doing, what is this person doing, why aren't we there.
मस्त है, मस्त है।
But naturally जब मैं रात को सो रहा होता हूँ, I am just thinking कि ग्रेट लाइफ यार, <laughs> आज भी फाड़ दिया, कल भी फाड़ देंगे।
हाँ। हाँ। वही है, क्योंकि यार ह- जैसे ही तू ग्रेटफुल होना शुरू कर देता है ना, जैसे ह्यूमिलिटी, मैं हमेशा पढ़ता था कि एक्टर्स बोलते हैं I feel so humbled, तो बोलता था ये क्या होता है, I am feel I feel so humbled, ऐसा क्या हो रहा है।
हम्म,
बट now after aspirants जो कुछ मैं देख रहा हूँ, I actually feel humbled. इतना प्यार एक चीज़ के लिए जब आपको दिया जा रहा है, जो आपने अपने लिए किए, जो आपने किसी और के लिए नहीं किए, it's an humbling experience. आपका सर झुक जाता है अपने आप। वो बोलते हैं ना, जिनके अंदर जो झुकता है वो वही झुकता है जिसके अंदर जान होती है। डेड बॉडीज थोड़ी ना झुकती हैं, वो तो सीधे खड़ी रहती है ना। So it fills more it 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 fills more life into you. आपको लगता है कि ओ गॉड, मतलब डू आई डिजर्व इट, इतना प्यार, वो वो जो वो जो फीलिंग है वो बहुत ही कमाल की फीलिंग है यार। और मुझे अब समझ में आता है कि जब आपको प्यार नहीं मिलता है तो आपके अंदर वो जो बाकी सारे जो एनवी है, जेलसी है, हेट है, वो तब और ज़्यादा आती है। जिसको ज़्यादा प्यार मिलता है मुझे लगता है कि वो फीलिंग बहुत कम होती होगी।
But I also want to highlight कि इतनी मेहनत करो कि प्यार ऑटोमेटिकली से मिल जाए।
हाँ हाँ, वो भी कर सकते हो, वो भी एक अच्छा तरीका है करने का।
हम्म, हम्म,
बोलते हैं ना कि टैलेंट तो सब में है, किसी का छिप गया किसी का छप गया, तो किस्मत एक बहुत बड़ा फैक्टर उसमें रोल प्ले करती है।
हम्म,
बट हाँ, मेहनत को तो आप डिस्कार्ड कर ही नहीं सकते हो किसी भी चीज़ में।
जितनी ज़्यादा मेहनत करोगे उतना ही ज़्यादा आपको,
बहुत ज़्यादा भी मत करो क्योंकि उसमें भी भसड़ हो जाती है। तो मतलब उतनी करो जितनी कर सकते हो।
हाँ हाँ, बैलेंस्ड मेहनत।
यूजुअली क्या होता है, लोग बोलते हैं रायते फैला दूंगा मैं आज ही, है ना, मैं खोद के ना अपना जो है पानी का कुआं आज ही खोद दूंगा।
<laughs>
वो अपने हिसाब से करो क्योंकि वो भी कंपैरिजन से ही आता है शायद। उसने इतना कर दिया, आपने क्या किया, उसके 95 आपके कितने।
करेक्ट। हम्म हम्म हम्म
हर एक चीज़ तो वैसे ही हो रही है ना लाइफ में। तो जब डीएनए ही आपका कंपैरिजन भर दिया गया है तो फिर आप तो फिर फाड़ के काम करते हो।
हम्म हम्म
मैं जी आज 12 घंटे मैं ऑफिस में दे के आया हूँ, बड़ा थक गया।
हम्म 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 हम्म
तो तू चोमू है, क्यों दिए 12 घंटे? 8 घंटे का ऑफिस था ना, 9 घंटे का था ना, क्यों दिए 12 घंटे?
हम्म
यानी कि तू तू नहीं कर सकता 8-9 घंटे के अंदर काम, तो तेरे को 3 घंटे एक्स्ट्रा देने पड़े, तो तू लूजर है।
हम्म
तो तू मतलब बोस्ट मत कर यहाँ पर आकर।
हम्म वही। I feel कि मतलब अगर आप आठ घंटे नौ घंटे के लिए काम कर रहे हो, आपको उस चीज़ के को लेकर शो ऑफ नहीं करना चाहिए या मतलब उस चीज़ को हाईलाइट नहीं करनी है। वो बहुत हाँ वही वही।
और तेरे को अच्छा भी लग रहा है तो कर, चुपचाप अपने लिए कर। मतलब तेरे को 12 घंटे 15 घंटे भी करने कर। मैं ना मैं तो पंद्रह घंटे काम करता हूँ आजकल, बाकियों को मैं देखता हूँ 9 घंटे।
हम्म
डोंट कंपेयर, तू 12 घंटे कर रहा है कर, तू 4 घंटे में कर सकता है बहुत अच्छा।
हम्म हम्म
अब रेडियो में हम लोग 3 घंटे 4 घंटे काम करते हैं, तो आप ये नहीं कह सकते ना कि आप तो 4 घंटे काम करते हो, हम तो 8 घंटे करते हैं। अबे तो सबका स्किल सेट अलग है, काम अलग है।
हम्म हम्म। पता है, पर मैं एक और चीज़ को हाईलाइट करना चाहूँगा यहाँ।
हम्म
अ, आप, आप अगर आपको किसी भी चीज़ को खुद के बारे में किसी भी चीज़ को हाईलाइट करनी है, वो आपकी मेहनत नहीं होनी चाहिए, वो आपकी, वो आपका एटीट्यूड होना चाहिए।
हम्म।
मतलब एटीट्यूड क्या होता है कि आपको कोई सिचुएशन दी गई है और आपकी वहाँ रिस-, आपका रिस्पॉन्स क्या हुआ है वहाँ, आपके दिमाग के अंदर आप क्या सोच रहे हो उस सिचुएशन के बारे में, and this defines people's journeys.
हम्म हम्म
मतलब उसी डिफिकल्ट सिचुएशन को एक इंसान एक पॉजिटिव नज़रिए से देखेगा, एक इंसान एक नेगेटिव नज़रिए से देखेगा।
हम्म
अगर आप अपने लाइफ के डिफिकल्ट मोमेंट्स में हर चीज़ को थोड़े से पॉजिटिव नज़रिए से देखोगे, that is a win in life according to my definition of.
But Ranveer मैं बोल रहा हूँ, जब तू नौकरी कर रहा है ना, तो ये सिचुएशन रोज़ पैदा नहीं होती। ये बारह घंटे तेरह घंटे की काम करने की सिचुएशन रोज़ पैदा नहीं होती है। ये शायद हफ्ते, दो हफ्ते, तीन हफ्ते में एक बार आती है। बट लोग जो रोज़ ये सिचुएशन पैदा कर रहे होते हैं, जहाँ पर कि रोज़ वो ये कॉल ले रहे होते हैं कि पॉजिटिव और नेगेटिव चौदह घंटे या पंद्रह घंटे, वो गलत एटीट्यूड है यार।
हम्म।
समझ रहा है?
हम्म।
मतलब ये सिचुएशन कभी कभार होती है। तो रोज़ डिसीजन ले रहा होता है कि आज podcast करना है, पॉजिटिव देखूं या नेगेटिव देखूं, उफ, ये रोज़ नहीं हो रहा होता ना। तो एक चीज़ में सोचेगा, चार चीज़ों में सोचेगा दस में से।
हम्म। हम्म।
बट जो हमारा एटीट्यूड हमारे अंदर भर दिया गया है, चाहे वो अपर मैनेजमेंट की वजह से हो, जिस भी रीज़न से, हम लोग हर एक चीज़ में एक्स्ट्रा डालने की कोशिश करते हैं जिसकी ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
हमें रिलैक्स करना सिखाया ही नहीं गया है, हमें बोला ही नहीं गया चिल कर। चिल करना इस जनरेशन ने सीखा है क्या अब बहुत स्ट्रेस हो रहा है, मैंने नौकरी छोड़ दी, अब तो मैं यूट्यूब करूंगा।
हम्म। हम्म। <laughs>
ये जो ये एटीट्यूड है यार, ये Attitude,
हम्म। hmm.
You know.
Okay, life का पर्पस क्या है अकॉर्डिंग टू यू? मैं मैंने एक मूवी देखी थी सोल, सोल की बातें होती रहती है।
हम्म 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 वो ना एनिमेशन फिल्म, हाँ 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 देखिए, हाँ हाँ राइट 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 राइट।
सोल देखी आपने? देखो, आपको बहुत अच्छी लगी। हाँ, but it's animated for adults. तो उसमें कहा गया कि हर इंसान का पर्पस, लाइफ का मीनिंग सब्जेक्टिव होता है।
हम्म हम्म हम्म
किसी के लिए लाइफ की मीनिंग होती है मेरे को फैमिली के साथ ज़्यादा टाइम मिलता है, किसी के लिए होता है मेरे को पैसे कमाने हैं, किसी को मेरे को फेमस बनना है, मेरे को क्रिएटिव आर्ट बनाना है दुनिया के लिए।
हम्म हाँ हाँ
एंड जब आपको सेल्फ अवेयरनेस होगा, फिर आपको पर्पस के बारे में पता चले, अब उस पर्पस को चेज करोगे, वही लाइफ की मीनिंग होती है।
हाँ हाँ हाँ।
बट आपके अकॉर्डिंग ये सही बात?
मेरे को लगता है बहुत इवॉल्व थॉट है मेरे जैसे आम आदमी के लिए। मुझे लगता है कि ज़िंदगी से पहले क्या था और बाद में क्या होगा किसी को नहीं पता है। समझ रहे हैं? हम सबको लगता है कि ऐसा होगा, हर एक रिलीजियस थियरी बनाई गई है, कुछ कहते हैं कि कोई जन्म नहीं है, कोई बोलता है कि सिर्फ आत्मा है शरीर नहीं है, वो हर एक की अपनी थियरी है।
हम्म, हम्म।
मुझे लगता है इस मोमेंट पे जियो, खुशी से जियो, जो कुछ है उसको अप्रिशिएट करो और जो भी करना चाहते हो वो करते रहो।
And don't hurt hurt other people.
वो तो बेसिक किसी भी चीज़ का मतलब, जब तू कंटेंट क्रिएट कर रहा है, जब तू किसी से बात कर रहा है, जब तू कोई ट्रांजैक्शन कर रहा है, उसमें ये फिल्टर तो लाइफ में लगा लो कि वो फिजिकली, मेंटली, इमोशनली और फाइनेंशियली किसी को हर्ट ना करे।
Hmm,
जिस दिन ये चार फिल्टर लगा दिए ना, सारी चीज़ें परफेक्ट है भाई, सारी चीज़ें परफेक्ट है।
hmm, करेक्ट. Hmm,
तेरा ह्यूमर परफेक्ट है, तेरा कंटेंट परफेक्ट है, तेरी जॉब परफेक्ट है। क्योंकि हर जगह कहीं ना कहीं हम लोग किसी ना किसी को ऐसे हर्ट कर रहे होते हैं। अब इसके पचास रुपये मार लेते हैं ना पर पीस, फाइनेंशियल हर्ट कर दिया आपने, इमोशनली भी कर दिया, you know, और आपने उसको इतना बड़ा एक डेंट दे दिया कि वो किसी और को ट्रस्ट करेगा ही नहीं उसके बाद।
hmm, <laughs> hmm, hmm, हम्म, वही।
You know, humour है ना, ह्यूमर, इसमें ऐसा ऐसा बोल देते हैं इसके बारे में, भाई मज़ेदार लाइक्स मिल जाएंगे।
हम्म, हम्म।
आपने क्या किया, आपने इमोशनली भी कर दिया किसी को, you know, और रैंडम बिना सोचे हुए आपने, क्योंकि आपकी लाइफ में फिल्टर्स तो है ही नहीं, आप तो बिंदास रायता उनके फैले हुए हैं। <laughs> जी हाँ भाइयों बहनों, बूंदी वहां जा रही है, नमक वहां जा रहा है, तो उसमें वो भसड़ हो जाती है यार।
<laughs> हम्म, हम्म,
वो एक एक मेजर स्ट्रगल है।
ये बहुत हैवी कॉन्वर्सेशन हो गए।
काफी ज्यादा। जी हाँ भाइयों बहनों, पचास किलो, पचास किलो, पचास किलो।
वाह दोस्तों, ये था part one of our conversation with Abhilash Thapliyal on TRS Hindi. अगर आपको ये कॉन्वर्सेशन अच्छी लगी तो Part 2 का इंतज़ार कीजिए। Part 2 बहुत ही ज़्यादा डीप थी, बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन आंसर बेस्ड थी और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार थी, बिल्कुल Part 1 की तरह। Wait out for part 2, it's one of our best episodes on TRS Hindi.